दोस्तों ये लेटेस्ट क्वेश्चन है कोऑर्डिनेट Geometry के, आज 25 करेंगे और बाकी जो बचे होंगे वो नेक्स्ट क्लास में करा के कंप्लीट कर देंगे। यहां से कोऑर्डिनेट हम कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन कहता है के का मान ज्ञात कीजिए इस प्रकार की समीकरण इतना इतना समपाती रेखाओं का प्रतिनिधित्व करते हैं। इंग्लिश में पढ़ो तो आप समझ जाओगे। देखो दोस्तों इसमें क्या होता है, जैसे A1, पहले समझना, A1 x B1 y plus C1 बराबर 0, A2x B2y plus C2 बराबर 0। चीजों को समझेंगे और कहते हैं कि A1 upon A2 B1 upon B2 does not equal to C1 upon C2। ये इसका खेला होता है। इसीलिए यहां पर जो इसके C1 C2 हैं वो आपको अलग-अलग नजर आएंगे। पहले बोलो हाँ। दोस्तों ना भी आए तो भी डरने की जरूरत नहीं है, समपाती रेखा, ठीक है, ना भी आए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, यानी आप बराबर भी कर सकते हो, वो हो जाएगा, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा है। देखो कैसे, इसका 3 गुना 6 होता है, इसका 3 गुना यही 9 हो जाएगा और इसका 3 गुना, यानी ये बराबर होता है, ठीक है। मतलब ये दोनों लाइन क्या है, एक ही लाइन है। तो चाहो तो आप थ्योरी को तैयार कीजिए और चाहो तो कोई जरूरत नहीं है इस थ्योरी की, आपको बातों को सीखना चाहिए। एक ही रेखा है, ठीक है, एक ही रेखा है एक तरीके से। तो आप देखो यहां 2x है, यहां 6x है, तो किसका गुणा होगा, 3 का। तो अब पूरी रेखा में 3 का आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो देखा जाए ये 6x, ये 6x, ये 9x और ये k, तो ये k 9 हो जाएगा, 33 33, क्योंकि एक ही रेखा है, ठीक है, पैरेलल लाइन नहीं। जो हमने पहले डज नॉट इक्वल टू कर दिया था C1 upon C2, वो पैरेलल लाइन में होता है। और कॉन्सिडेंट लाइंस में क्या होता है, बोथ लाइंस आर सेम, तो उसमें आपको यही करना चाहिए। पहले बोलो हाँ, ठीक है, 9 is the right answer of this question.
Second question, find the area of a triangle form. देखिए हम अच्छे से जानते हैं कि जो हम एरिया निकालते हैं इस पैटर्न के त्रिभुज का, तो कैसे, जैसे वन कॉमा जीरो लिखा, माइनस वन कॉमा जीरो लिखेंगे, जीरो कॉमा वन, उसके बाद जो पहले नंबर में लिखा उसे रिपीट कर देंगे। और हम लोग जो करते हैं सॉल्व तो कुछ ऐसे करते हैं। प्यारे दोस्तों ये लेटेस्ट ntpc के कोऑर्डिनेट Geometry के क्वेश्चन है। इसका इसमें गुणा तो जीरो, इसका इसमें गुणा जीरो, इसका इसमें गुणा तो माइनस का वन, और ये शून्य होगा, इसका इसमें जीरो और ये माइनस का वन। याद रहे एरिया कभी निगेटिव होता नहीं है, फिर भी माइनस टू अपॉन टू लिख के माइनस वन, पर निगेटिव नहीं होता तो पॉजिटिव, यानी one is the right answer. क्योंकि जब भी आप इसको करते हैं तो ये मॉड के रूप में होता है। किसमें होता है बच्चा? मॉड के रूप में होता है। याद रहे धीरे धीरे आपको सब सिखाया जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो के बाद क्वेश्चन नंबर तीन लेटेस्ट कहता है एक्स और वाई के बीच संबंध इस प्रकार है कि इतना समान दूरी पर है। समान दूरी यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल, समान दूरी यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल। जैसे ये एक ट्रायंगल है एबीसी और ये वर्टिसेस भाई ए के वर्टिस, बी के वर्टिसेस, सी के बिंदु दे दिए गए, और अब समान यानी इक्वल डिस्टेंस यानी दोनों के बीच की दूरी समान। मान लो ये बिंदु x1, y1 है और ये x2, y2 है, तो हम कैसे निकालते हैं दो बिंदुओं के बीच की दूरी? आप कुछ भी कर लो, जैसे x1 minus x2 का whole square, y1 minus y2 के होल स्क्वायर। कुछ ऐसा हमने बचपन में सीखा है, बोलो हाँ। ये बात सारे मासूम को समझ में आ गई होगी। दोस्तों ध्यान देना मगर प्यार से, x और y के बीच संबंध क्या है? जब x y 6 2 4 6 से समान दूरी पर, समान दूरी पर देखा जाए, x कॉमा y ऐसे लिख दो, 6 कॉमा दो ऐसे लिख दो, 4 कॉमा छह ऐसे लिख दो। अब इन दोनों के बीच की दूरियों का बराबर करना है तो आप ऐसे करोगे जैसे अंडर रूट में नहीं, जैसे मान लो आप ए दे दो, ए बी सी, तो आप कहोगे सर ए बी बराबर ए सी के, बिल्कुल हम स्क्वायर करके बराबर करेंगे। तो ध्यान देना, इसका स्क्वायर तो ये लाइन ऐसे लिख रहा हूं, x माइनस सिक्स का होल स्क्वायर, समझ गए ना, और y माइनस टू का होल स्क्वायर, बाद में स्क्वायर कर देंगे, चलो ऐसे कर दे रहे।
AC x minus four का होल स्क्वायर, ठीक है, y माइनस सिक्स का होल स्क्वायर और फिर पूरे का होल स्क्वायर कर देंगे। पहले बोलो हाँ सर, ये बात भी हमको समझ में आ गई, यस या नो? तो आप कहोगे यस सर। अब दोस्तों करना नहीं है, इसी को ओपन कर देना है। होल स्क्वायर है ही दोनों लोग, सबको दिख ही रहा है। जब इसको खोलोगे तो ये आएगा एक्स स्क्वायर, छह का छत्तीस हो जाएगा, बारह एक्स ऐसे आएगा, वाई स्क्वायर ऐसे, दो का स्क्वायर चार और ये फोर वाई ऐसे आएगा। फिर ये एक्स स्क्वायर चार का सोलह आएगा और माइनस का आठ एक्स आएगा, वाई स्क्वायर ऐसे छह का छत्तीस आएगा और माइनस का बारह वाई आएगा। दोस्तों पेशेंस रखना और हर एक चीज को सीखना। वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कटा, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कटा, बोलो मगर प्यार से। और देखा ये जाए, देखा ये भी जाए कि 36 से 36 भी कटा, सीधी सी बात है। ये 12x इधर आएगा तो प्लस का 4x हो जाएगा, ये 4y इधर आएगा तो माइनस का 8y हो जाएगा, और ये 16 उधर भेज दो तो माइनस का 12 हो जाएगा। फिर 4 से भाग दे दो, x माइनस टू वाई बराबर माइनस तीन, ये इसका आंसर आएगा। बोलो मगर प्यार से। तो क्वेश्चन नंबर 3 का भी आंसर x माइनस टू वाई बराबर माइनस का 3 हो जाएगा, जाएगा, जाएगा। तो दोस्तों ये टफ नहीं होते, सीखना होता है। ये वो क्वेश्चन है जो लेटेस्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आशा यही है कि सेशन को शेयर जरूर करोगे ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि बढ़िया बताए जा रहे हैं, बड़े पेशेंस से 25 क्वेश्चन कराएँगे। 3 हो गए। चौथा नंबर, यदि टू कॉमा माइनस टू और फाइव कॉमा टू एक वर्ग के लगातार दो शीर्ष हैं तो वर्ग की प्रत्येक भुजा क्या है? दोस्तों ये हमसे खुल के कह रहा है कि वर्ग है, खुल के कह रहा है कि ये क्या है, एक वर्ग है। पहले बोलो हाँ। जब इसने खुल के बोला वर्ग तो आप खुद देखिए ये टू कॉमा माइनस टू हो गया और ये जो चीज है फाइव कॉमा टू। अब दो बिंदुओं के बीच की दूरी का फॉर्मूला हम जानते हैं कि पांच में से दो गया तीन, तीन का स्क्वायर नौ, दो में से माइनस माइनस प्लस दो, भाई ये दो है, दो और ये माइनस माइनस प्लस, तो दो दूना चार, चार का स्क्वायर सोलह, बाहर आया पांच, इसका आंसर पांच। जिन महान लोगों को यह बात समझ में नहीं आई वो ऐसे कर लें। हाँ कुछ महान भी होते हैं, यहां सिंबल लगा के हम आपको सिखा देंगे, जो कल को कह दो सर why this Kolaveri D. जिन महान लोगों को यह बात समझ में नहीं आई वो ऐसे कर ले। तो पांच माइनस दो यानी तीन का स्क्वायर नौ होता है, माइनस माइनस प्लस यानी चार का स्क्वायर सोलह होगा, पांच इसका आंसर आएगा। कोई तो बोलो, कोई तो बोलो हाँ। तो एक बच्चा कहता है मेरा नाम ले लो प्यारे दोस्त, सिलेक्शन के लिए पढ़िए हमारे साथ और आंसर बताइए। चौथे के बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन कहता है माइनस टू और वन पॉइंट थ्री नहीं लिखा, ये वन कॉमा थ्री है, वन कॉमा थ्री है, माइनस टू फाइव और वन कॉमा थ्री से गुजरने वाली एक सीधी रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। प्यारे दोस्तों सीधी रेखा का समीकरण, या तो आप इसका स्लोप निकाल लीजिए, ऑप्शन से स्लोप देख लीजिए, कई तरीके होते हैं। देखो जब भी ऐसा हो कि सीधी रेखा का समीकरण तो कहते हैं y minus y one, y two minus y one upon x two minus x one और x माइनस एक्स वन। बढ़िया से प्रैक्टिस करा रहे हैं, लेटेस्ट ntpc क्वेश्चन सात तीन दो हजार इक्कीस, इससे ज्यादा अपडेटेड कोई नहीं पढ़ा रहा है, ये याद रखना। देखा जाए ये माइनस टू कॉमा फाइव है और ये वन कॉमा थ्री है, y माइनस वाई वन, तो वाई वन आप इसी से ले लो पांच, तो ये माइनस का पांच हो गया, वाई टू यानी थ्री माइनस फाइव और एक्स टू यानी वन माइनस माइनस प्लस यानी टू और x माइनस एक्स वन तो एक्स प्लस टू। याद रहे पेशेंस रख के सॉल्व करना, मिस्टेक भी हो जाए तो डरना नहीं, दोबारा कर लेना, सीधी सी बात है। तीन का यहां गुणा करो तो यानी थ्री वाई, पांच त्याए पंद्रह, माइनस टू का अंदर गुणा किया तो माइनस का टू एक्स, माइनस का चार इधर आएगा तो प्लस का टू एक्स हो गया, प्लस का थ्री वाई बराबर ग्यारह, तो ये two x plus three y minus का ग्यारह इज इक्वल टू जीरो, यही इसका आंसर हो जाएगा। पहला तरीका तो ये हो गया, सीधी सी बात है, पहला तरीका तो ये हो गया। अब बच्चों की डिमांड होती है कि सर ऐसे हम ना करें, कुछ हटके करें, तो बच्चा स्लोप निकाल लो ना सीधे। जो ये चीज होती है वो हमारी स्लोप होती है, प्रवणता हिंदी में बोलते हैं। अगर आप स्लोप निकालना चाहते हो तो आप स्लोप निकाल के भी आंसर को बता सकते हो। सर कैसे? भाई थ्री स्लोप निकाल लो, थ्री माइनस फाइव और नीचे वन प्लस टू, ये इसकी स्लोप आ गई minus two upon two by three इसकी स्लोप होगी। अब देखो इसकी स्लोप क्या होगी, तो माइनस का थ्री बाई टू गलत हो गया, सीधी बात है, माइनस एक्स का कॉफिशिएंट अपॉन वाई का कॉफिशिएंट, तो three by two, three by two, समझ गए ना, तो ये माइनस में नहीं बनेगा, मतलब माइनस का थ्री बाई टू स्लोप है, इसका प्लस का थ्री बाई टू स्लोप आ जाएगा, इसका जो स्लोप आएगा वो आएगा माइनस का टू बाई थ्री। समझदार है, इसीलिए ऐसे भी कर सकते हैं, फिर इतना आपको पेन चलाने की जरूरत नहीं है। अरे कोई तो बोलो हाँ सर, ठीक है। अब एक बच्चा कहता है कि sir y1 one minus y two, y one minus y one की जगह x1 one minus x to क्यों नहीं है? बच्चा बचपन में आपने टेंथ क्लास में थे, इलेवेंथ ट्वेल्थ में अपने टीचर से क्यों नहीं पूछा? ठीक है, हम यहां रिसर्च नहीं कराने बैठे हैं, समझ गए कि नहीं समझ गए? बचपन से बुढ़ापे तक आपने ये फॉर्मूला याद किया है तो अब इसे याद कर लो। अब कह दो हमारा इसी वक्त रिसर्च करा दो तो अभी पॉसिबल नहीं है, उसके लिए क्षमा प्रार्थी, साफ सुथरी बात है, समझ गए? हाँ, यहां बदल सकते हो y one minus y two upon x one minus x two, समझ गए ना? हाँ, कहता है समीकरण की प्रणाली से इतना इतने का कोई हल नहीं है, यानी नो सॉल्यूशन। जब के का मान, भाई जब नो सॉल्यूशन है तो के का मान इसमें क्या होता है, जब नो सॉल्यूशन, ठीक है, नो सॉल्यूशन तो ये कैसे, उसको भी समझा जाएगा। देखो टू एक्स प्लस के वाई बराबर ग्यारह है और फाइव एक्स माइनस सेवन वाई बराबर पांच है। जब नो सॉल्यूशन बोले तो समझ आना A one upon A two, B one upon B two, ये लगाना है, यानी दो बटा पांच के अपॉन माइनस का सात, सात दूनी चौदह, माइनस का चौदह बटा पांच बराबर के, ये इसका आंसर आएगा नो सॉल्यूशन। जी हां दोस्तों, नो सॉल्यूशन इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, प्यार से पढ़िए, अच्छे से सीखिए।
अच्छा क्वेश्चन है, कहता है वृत्त इतने की त्रिज्या छह है तो सी का मान। इस साल ntpc में अच्छे क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है, यानी इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जो कोऑर्डिनेट Geometry पढ़ता था बच्चा, उन क्वेश्चनों को शामिल किया गया। कहता है x square plus y square minus का six x plus eight y plus c बराबर जीरो। दोस्तों प्यार से पढ़िए, हम लोग जानते हैं कि समीकरण क्या होता है, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो। अगर रेडियस का फॉर्मूला कहते थे तो कहते थे g square plus f square minus का सी होता है, g square plus f square minus का सी होता है। अब रेडियस इसकी हमें दी गई है छह, जी स्क्वायर, तो यहां से जी की वैल्यू आएगी माइनस का थ्री, एफ की वैल्यू आएगी चार, क्योंकि कंपैरिजन इससे सी तो सी ही रहेगा, तीन का स्क्वायर नौ, चार का सोलह और सी तो सी ही रहेगा। स्क्वायर कर दो, ये छत्तीस हो गया, पच्चीस माइनस सी, तो दोस्तों सी का मान आएगा माइनस का ग्यारह। याद रहे बिल्कुल इससे ज्यादा अपडेट आप पूरे यूट्यूब में ढूंढना कौन पढ़ा रहा है, ठीक है। लेटेस्ट ntpc के question on the demand of student. सातवें के बाद आठवां नंबर कहता है रेखा four x minus three y बराबर दस और इतने के प्रतिच्छेदन बिंदु ज्ञात करें। देखो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, मैं आपको बता देता हूं। फिलहाल तो मैं तो शॉर्टकट से ही बताऊंगा, पर आपको थोड़ा ज्ञान दे देता हूं। इसमें करना क्या है, जैसे ये four x minus three y बराबर दस है, तो आप चाहो तो x निकाल लो, x की वैल्यू आएगी दस plus three y by four. उठाकर पहले समझो, उठाकर इस सेकंड इक्वेशन में पुट करोगे तो ये पूरी इक्वेशन, क्योंकि आप x की जगह y put करोगे तो पूरी इक्वेशन कन्वर्ट हो जाएगी, पूरी इक्वेशन y में क्या हो जाएगी, कन्वर्ट हो जाएगी। अब इसको सॉल्व करोगे तो y की दो वैल्यू आएंगी, दो मान आएंगे, ठीक है। जब y के दो मान आएंगे उठाकर यहां रखना, तो x के दो मान आएंगे, तब आपका आंसर आएगा। थोड़ा सा ये लॉन्ग प्रोसेस होता है, थोड़ा सा ये लॉन्ग प्रोसेस होता है। अब तुम ठहरे prakash sir स्टूडेंट, ये भी तो मैटर है। अब आप हम सीखोगे हाईटेक कॉन्सेप्ट।
हाईटेक कॉन्सेप्ट में आप चीजों को जानो, कुछ नहीं करना, ये ऑप्शंस बोलते हैं। जैसे चार कॉमा दो, चार चुक्कू सोलह, ये छह, दस आ गया, यानी चार कॉमा दो, चार कॉमा दो, चार कॉमा दो तो ठीक है, चार कॉमा दो, चार कॉमा दो ठीक है। अब चार कॉमा तीन तो रखो, ये सोलह, ये नौ, तो ये ऑप्शंस खत्म। अब इसमें माइनस टू कॉमा थ्री भी है, इसको चेक कर लो, तो ये माइनस का आठ, थ्री है तो ये नौ, तो कभी दस नहीं होगा, तो माइनस का टू कॉमा थ्री, माइनस का टू कॉमा थ्री, तो अब कितने ऑप्शंस खत्म हो गए, तो सिर्फ ए बचा। कौन बचा? ए, जो कि माइनस टू कॉमा सिक्स रख लो, माइनस का आठ छत्रिक अट्ठारह, जब रखोगे तो भी दस आएगा, यानी options number A is the right answer. तब हम लोग हाईटेक कॉन्सेप्ट की ओर जाएंगे, वरना तो आप स्वयं जिम्मेदार हैं, स्वयं जिम्मेदार हैं। ठीक है भैया, बहुत मेहनत पड़ रही है, हम पढ़ाएंगे तब भी। ठीक है, आप हर एक लेक्चर को बहुत प्रॉपर देखिए हमारे, इस वक्त कुछ ना कुछ नया करना ही है, तभी बच्चों का सिलेक्शन हो पाएगा। जैसे यहां कहता है यदि अल्फा और बीटा बहुपद इतने के शून्यक हैं, शून्यक को यहां शून्यक, इसे जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल बोलते हैं। ठीक है, धैर्यपूर्वक समझेंगे। वैसे तो इसको रूट्स बोलते हैं, बचपन से आपने पढ़े हुए हैं। खुल के कह रहा है इसके दो रूट्स हैं, अल्फा और बीटा, तो सम ऑफ रूट्स क्या होता है जानते हो, फाइव, समझ गए ना, और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स के हो जाएगा, बचपन से आप जानते हो। और ऑलरेडी खुल के कह रहा है कि अल्फा माइनस बीटा बराबर वन, मतलब दे दिया आपको सब कुछ। This is the equation number one, this is the equation number two. Solve करोगे तो टू बीटा कैंसिल, टू अल्फा बराबर सिक्स, तो अल्फा बराबर आएगा थ्री और बीटा बराबर आएगा टू। अल्फा बराबर थ्री और बीटा बराबर टू आएगा। अब हमसे कहता है के का मान, मतलब के का मान बताओ। तो देखा यह जाए कि प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या है, मूलों का गुणनफल यही है बच्चा, तो तीन गुणा दुई बराबर, समझ गए ना, तो k is equal to six is the right answer. इस क्वेश्चन का आंसर सिक्स आएगा, बोलो मगर प्यार से। दोस्तों इसमें रिपीट क्या करना है, ये तो आपका एक तरीके से एल्जेब्रा का क्वेश्चन हो गया, कोऑर्डिनेट की जगह क्या हो गया, एल्जेब्रा का क्वेश्चन हो गया। सीधी सी बात है भाई, जिसे हम लोग नहीं पढ़ते थे a x square plus b x plus c बराबर जीरो, तो कहते थे मूलों का योग पर, तो क्या कहते थे अल्फा प्लस बीटा माइनस का b upon a, alpha into beta c upon a, कुछ याद आया? तो ऑलरेडी ये दोनों तो बना लिया हमने।
गड़बड़ हो गया, ठीक है, गड़बड़ क्या, रफ हो गया था, और रफ हो गया तो रफ ही हो गया, फिर लाया कैसे जाए, लाने के लिए फिर देखो फिर से रफ हो रहा है, ऐसा कैसे, अच्छा ये टच हो रहा था, आ गया, ठीक है। तो दोस्तों चीजों को सीखो, अल्फा प्लस बीटा बराबर फाइव, अल्फा इंटू बीटा बराबर के, बाकी आप समझदार है। कहता है हमसे यदि 2, 7, 5, 1, x, 3 एक त्रिभुज के शीर्ष है जिसका क्षेत्रफल 18 है, तो x के संभावित मान ज्ञात कीजिए। हम आपको बता दें ये क्वेश्चन के चारों ऑप्शंस गलत है। सर ऐसा क्यों? बिल्कुल अभी से बता दे रहे हैं, सभी जानते हैं कि पेपर में कई क्वेश्चंस गलत आए थे, तो इसके चारों ऑप्शंस रॉन्ग है, चारों ऑप्शंस रॉन्ग है। बात समझ गए? तो जो हम लाएंगे वही आंसर ट्रू है। जो जब आंसर की आती है, जब बच्चे फाइल करते हैं कि भैया ये क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बस यही है। तो इसके चारों ऑप्शंस क्या हैं, रॉन्ग हैं, ये बात याद रखना। मिस्टेक नहीं कह रहा हूं, ये ओरिजिनल क्वेश्चन सामने है, मैं चाहता तो ऑप्शंस बदल देता, पर मैंने ऐसा नहीं किया। देखो कहता है two comma seven, five comma one, x comma three, area का फंडा आपको बताया गया, मगर प्यार से हमने आपको एरिया बताया है कि एरिया जो इसका होता है, वैसे तो दिया ही गया है अठारह, एक बटा दो, ये चीज मॉड में होती पॉजिटिव। कैसे करते हैं ये भी समझो, ठीक है, मॉड में होती है, इसका ऐसे ऐसे, तो दो ऐसे, सात पना पैंतीस, माइनस का प्लस का पंद्रह, माइनस का एक्स, सात एक्स माइनस का छह, अठारह दूनी छत्तीस। अभी इसको मॉड में ही रखो, देखा ये जाए इन दोनों का मिलन, यानी ये सिक्स एक्स हो गया, ये माइनस का बीस हो गया, इन दोनों का मुद्दा खत्म, माइनस का बीस, और ये जो इसके साथ आया तो माइनस का चार लेके आया, मतलब चौबीस हो गया। अब यहां दो दो वैल्यू आ रही है, इसका मतलब एक बार हम सिंबल प्लस ले लें, एक बार माइनस ले लें, क्योंकि वैसे प्लस माइनस में निकालना पड़ेगा भाई, फिर और क्या, प्लस ले लिया तो ये आया चौबीस, इधर आया साठ आया, यानी सिक्स एक्स, एक्स बराबर दस आया, ये प्लस ले लिया। और अगर हम माइनस ले लें तो 36 यहां माइनस का सिंबल ले लो, माइनस का six x minus minus plus, ये इधर आया तो 12x हो गया बराबर माइनस का सिक्स एक्स हो गया, सॉरी ये 12 माइनस का सिक्स एक्स, तो x बराबर माइनस दो, ये दोनों ऑप्शन में नहीं है, तो इसके right answer ten comma minus two आएगा। ये बात याद रखना। क्यों आया बता दिया, इसके चारों ऑप्शंस रॉन्ग थे पेपर में, ये बात याद रखिएगा। ओरिजिनल सेट में बता रहा हूं, ओरिजिनल सेट में बता रहा हूं, इसके चारों ऑप्शंस क्या थे, रॉन्ग थे, ठीक है, हमने बदले नहीं। क्यों नहीं बदले, जिससे आपको मालूम चले। डरना नहीं है, सीखना है और चीजों को जानना है। ठोको लाइक, बोलो हां, हर चीज सिखाएंगे मगर प्यार से। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 क्या कहता है उसको समझो। Find the equation of the tangent to the circle इतना at x is equal to 2। देखा जाए इसके दो आंसर, और देखा जाए मैं आपको बता दूं, अगर आप एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो ये x बराबर 2 है, तो यहां निगेटिव नहीं होगा, पॉजिटिव दोनों सही है, एक निगेटिव एक पॉजिटिव जो कि गलत हो गया, एक निगेटिव एक पॉजिटिव गलत हो गया, यानी इसका बी आंसर हो गया। ये बात याद रखिए, 19/1/2021 में ये क्वेश्चन आया। बच्चा कहता है सर करके बताओ, बिल्कुल किया जाएगा। देखो x square plus y square बराबर 9, इसमें क्या होता है x एक्स वन, नहीं पहले तो आप क्या करो कि जो इक्वेशन लिखी है x square plus y square बराबर 9, यहां पुट कर दो, क्या x बराबर 2 उठा के धरा तो 4 प्लस वाई स्क्वायर बराबर 9 के, तो y बराबर प्लस माइनस अंडर रूट 5 आ गया, ये तो आ गया, ठीक है। अब जो इक्वेशन होगी तो वो क्या बनती है, x x one plus y y one बराबर आपका 9 ही होगा। अब देखो एक्स वन की वैल्यू तो 2 ही है, यानी ये टू एक्स, वाई वन की जो ये वैल्यू निकल के आई है, अब ये एक्स वन ये y one as a treat करते हैं, एक बार प्लस एक बार माइनस, समझ गए ना, क्योंकि यही है, तो ये इक्वेशन बनेगी जो कि ऑप्शन नंबर सी में to x to x same है, बाकी किसी में नहीं है। बोलो बोलो, टेल टेल। तो दोस्तों सेशन को तेजी से शेयर कर दीजिएगा।
एक बच्चा पूछता है कि 9700 किरण की किताब बाइलिंगुअल है? नहीं, वो हिंदी में है। ये कोऑर्डिनेट के क्वेश्चन भी सॉल्व कराए जा रहे हैं, ये बाइलिंगुअल करवा रहा हूं मेहनत से अपनी तरफ से कि आपको ज्ञान अर्जित हो, ज्ञान अर्जित हो। Find the area of the triangle whose vertices इतना। 21/1/2021 का क्वेश्चन है। एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष ये। दोस्तों माना जाए कि आप एबीसीडी रखोगे तो आप थोड़ा कैलकुलेशन में भटक सकते हो। आप अपने मन से क्या कर लो, ए बराबर वन, बी बराबर टू, सी बराबर थ्री, अलग अलग इसलिए ले लिया कि किसी भी ऑप्शन में कोई मैटर ना आए। अगर पहले में वन टू रख रहे हो तो देखो मैं यहां रेडी में रखूंगा वन और बी और सी का योग पांच हो जाएगा, एक और पांच, फिर ए वन ही रहेगा, बी माइनस सी तो दो में से माइनस तीन गया तो माइनस का वन हो जाएगा। फिर देखो ए जो कि माइनस में वन है और सी जो कि तीन है, और पहला वाला फिर से उतार दो क्योंकि एरिया निकालना है। दोस्तों एरिया कैसे निकालते हैं वो भी जानते हो, arrow method, minus one minus का क्या होगा फाइव, प्लस का थ्री माइनस का वन माइनस फाइव माइनस का क्या आएगा थ्री आएगा। देखा जाए इससे इसका हैप्पी बर्थडे, बाकी कुछ कटता हुआ नजर नहीं आ रहा है। माइनस छह माइनस छह तो माइनस का बारह, दो से भाग यानी माइनस का छह जिसे पॉजिटिव सिक्स बोलेंगे क्योंकि एरिया कभी निगेटिव नहीं होता। दोस्तों ये वैल्यू ऑप्शंस में रखो जो हमने बताई है। तो जैसे यहां टू बी है तो दो गुणा दो यानी चार, छह चार का गुणा नहीं होता, बाकी समथिंग कुछ भी हो गलत हो जाएगा। सी जो कि तीन है, ए माइनस बी जो कि माइनस वन आया ये भी गलत हो जाएगा। बी सी, बी सी दो गुणा दो गुणा तीन ये भी गलत, तो फिर डी आंसर होगा टू ए सी, दो गुणे एक गुणे तीन यानी छह इज द राइट आंसर। याद रहे ब्रह्मास्त्र ऑफ सक्सेस सभी बच्चों के लिए ये है, जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। चलिए दोस्तों सिलेक्शन के लिए पढ़िए हमारे साथ। बारह के बाद तेरह नंबर बिंदु इतना इतना के शीर्ष हैं। एक दो दो हजार इक्कीस का क्वेश्चन है मॉर्निंग शिफ्ट का।
कि क्या है, तो हमने इन बिंदुओं को ऐसे रख दिया। इसका नियम क्या होता है कोऑर्डिनेट के क्वेश्चनों में बच्चा, इनके बीच की दूरी निकालना होता है। क्या निकालना होता है? दूरी यानी डिस्टेंस, मतलब इसके, इसके और इसके बीच की डिस्टेंस निकालनी होती है। जब डिस्टेंस निकालोगे तो आप खुद देखो, आपको फॉर्मूला मालूम होगा, चार में से तीन गया एक, एक का स्क्वायर एक, एक में से माइनस चार गया तो तीन, तीन का स्क्वायर नौ, वो निगेटिव भी होगा तो भी पॉजिटिव। मालूम चला रूट दस, इन दोनों के बीच की दूरी का फॉर्मूला मेरे भाई ये लगा दो, ठीक है, मैं लिख देता हूं, कल को कोई ये ना कहे सर why this Kolaveri. दोस्तों जब यहां लगाओगे तो चार में से एक गया तीन, तीन का स्क्वायर नौ, एक में से दो गया माइनस वन स्क्वायर करोगे तो एक, ये भी रूट दस आया। इसमें आ जाओ, तीन में से एक गया दो, दो का स्क्वायर चार, दो, चार में से दो गया दो, दो का स्क्वायर चार, ये रूट आठ आया, रूट आठ, रूट दस, रूट दस। पर लेकिन दो भुजाएं बराबर हो गई, अगर दो भुजाएं बराबर हो गई समद्विबाहु, जिसे आइसोस्केलस ट्रायंगल कहते हैं, यानी तेरह का आंसर डी हो जाएगा, समद्विबाहु त्रिभुज। जी हां दोस्तों, समद्विबाहु यानी isosceles triangle is the right answer. चलिए तेरह के बाद चौदह नंबर क्वेश्चन, चौदह नंबर क्वेश्चन बढ़िया से बताएंगे। उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदु, इसके भी चारों ऑप्शन एरर है। एरर कैसे? ये पेपर में ही एरर आया है, ठीक है। पेपर में क्या है कि देखो यहां तीन तीन है, यहां तीन है, वो बात अलग है, ये चीज तीन होनी थी, ठीक है, ये चीज क्या होनी थी, तीन होनी थी, वो मिस्टेक पेपर में आया तो क्वेश्चन फाइल करते थे बच्चे, ठीक है। हम आपको सिखाएंगे क्यों। देखो एक और दो का योग तीन होता है, तीन ही से भाग दोगे तो समझदार है, ठीक है, इसलिए तो उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदु इतने को मिलाने वाली रेखा के आंतरिक रूप एक और दो के अनुपात में विभाजित करते हैं। प्यारे दोस्तों बढ़िया से सीखिए, ये टू कॉमा फोर है, ये सेवन कॉमा नाइन और वन और टू के रेशियो में डिवाइड कर रहा है। प्रकाश कॉन्सेप्ट क्या था उसको समझिए, इसका इसमें इंटू और इसका इसमें, बस ऐसे ही चलाना है। इस दो चार का इस दो में होगा, सात नौ का इस एक में होगा, तो दो का पहले दो में करोगे तो चार आएगा, सात का एक में यानी सात आएगा, दोनों का योग तीन आया। फिर से देखो चार का दो में आठ आएगा, नौ का एक में नौ आएगा, दोनों का योग तीन, यानी ग्यारह बटा तीन और सत्रह बटा तीन इसका आंसर आएगा। बाकी लोग फॉर्मूला लगाते हैं, क्या इसे m1 और m2 मान लेते हैं, तो m1 m2 करके नहीं, m1 x1 plus m2 x2 और दोनों के योग, वो फॉर्मूला इंटरनल और एक्सटर्नल डिवीजन का हम बिना फॉर्मूले के सिखाते हैं। चलिए दोस्तों चौदह के बाद पंद्रह नंबर, दो तीन दो हजार इक्कीस इवनिंग शिफ्ट का क्वेश्चन है, ठीक है, सेकंड शिफ्ट बोलते हैं इवनिंग शिफ्ट को। बढ़िया क्वेश्चन है। यहां कहता है ये एक वृत्त है, क्या कहता है, साफ शब्दों में बोला है दिस इज अ सर्कल, ये एक सर्कल है। इन जनरल आप सर्कल की इक्वेशन कुछ ऐसे जानते हो, x square plus y square बराबर ए स्क्वायर, मतलब इसी पैटर्न पे जानते हो, चाहे x प्लस ए का होल स्क्वायर हो जाए, y प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाए बराबर ए स्क्वायर, कुछ ऐसे जानते हो। समझ में नहीं आ रहा है तो देखो अभी दिमाग लगेगा। अब कहता है हमसे खुल के बीटा x प्लस वन का होल स्क्वायर बाई थ्री और y प्लस टू का होल स्क्वायर बराबर फोर, तो ये इस पैटर्न पे लाना है, तो आप खुद विचार करो, खुद विचार करो, विचार कैसे समझो। यहां बीटा की क्या वैल्यू होगी यही तो पूछ रहा है। ये चीज यहां तीन है तो यहां तीन नहीं होना चाहिए, क्यों, यहां चार है तो यहां चार होगा तभी एलसीएम से इधर आ जाएगा। तो करना क्या है, इसे हम कर देंगे तीन बटा चार, तीन बटा चार करते ये तीन से तीन कटेगा और ये x प्लस वन का whole square y plus two का होल स्क्वायर बराबर चार के हो जाएगा। इसका मतलब बीटा बराबर तीन बटा चार आएगा, क्योंकि तीन इसी से कटेगा, बाकी बारह रखोगे तो बारह ऊपर चार फंस जाएगा, पर यहां से ये चार जाएगा नहीं, क्योंकि हमें इस पैटर्न में लाना होता है। ऑब्जर्वेशन क्वेश्चन है तो इसका आंसर तीन बटा चार आएगा। Find the radius of the circle. दोस्तों इस बार बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आया, ये चार मार्च दो हज़ार इक्कीस का मॉर्निंग शिफ्ट का है। बच्चों की डिमांड हमसे यही थी कि सर कि ऐसे क्वेश्चन कराइए मोहब्बत वाले, हमने कहा सब कराएंगे बच्चा, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं। बच्चों के स्पेशल टॉपिक हैं, बच्चा कहते हैं सर कोऑर्डिनेट Geometry के स्पेशल मतलब लेटेस्ट क्वेश्चन बढ़िया आए थे, हमने कहा इसकी सीरीज पढ़ा देंगे। परमुटेशन प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन अलग से करा दीजिए, हम उसकी भी सीरीज लाएंगे। मतलब सब आपको वेल मैनर प्रोवाइड करेंगे, बस पढ़ने वाला बच्चा चाहिए। Find the radius of the circle, radius of the circle. दोस्तों सर्कल की इक्वेशन आज मैंने ये भी बताई है, वैसे तो होती और भी है, x square plus y square two g x two f y plus c बराबर जीरो। पहले बोलो हाँ। यहां हमने बताया कि अगर रेडियस चाहिए तो होता है g square plus f square minus का सी। अब इसका कंपैरिजन कर लो, जो x की वैल्यू मतलब g की वैल्यू आएगी तो ये टू एक्स है बराबर सात के, तो g बराबर सात बटा दो, टू एफ बराबर चार के, तो मतलब f बराबर किसके, दो के, और c बराबर नौ के, उठा के रख दो तो सात बटा दो उनचास बटा चार हो गया, दो का स्क्वायर चार माइनस नौ, उनचास चार चक्कू सोलह, न चौको छत्तीस बटा चार, बीस उनतीस, समझ गए ना। आर बराबर उनतीस बटा चार, जिसे ये समाज आर बराबर रूट उनतीस बाई टू के नाम से जानेगा। The right answer of this question root twenty nine by two हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रूट ट्वेंटी नाइन बाई टू हो जाएगा। चलिए, हर चीज को हम सिखा रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे क्लासेस नहीं हो रही है जो बच्चा सोचता है सर ऐसे, देख रहे हैं चार तीन का क्वेश्चन, सारी सीरियल, सारे कोऑर्डिनेट के क्वेश्चन एक साथ। मेहनत का खेल है, मेहनत का खेल है, और सब पढ़ाएंगे आप, धुआं धुआं कर देंगे। कहता है बिंदु इतने इतने से गुजरने वाली सीधी रेखा का समीकरण आज ही बताया है, या तो आप इससे स्लोप निकाल लो तो सारे ऑप्शन से स्लोप देखोगे, बट देखा जाए इन दो ऑप्शंस के स्लोप सेम हो जाएंगे, तो नहीं ऐसा करना है, क्योंकि स्लोप सेम हो जाएंगे तो मालूम चला यही आंसर है तो फंस जाओगे। हमने आपको बताया जिसे यहां जीरो कॉमा टू है और वन कॉमा माइनस थ्री, आज हमने आपको प्रचंड ज्ञान दिया है, y माइनस वाई वन बराबर y two minus y one, बचपन की यादें, x two minus x one और x माइनस एक्स वन होता है। पहले बोलो हाँ। दोस्तों देखा जाए y ऐसे, y1 की वैल्यू, अब y1 की वैल्यू यहां से उठा लो दो, y2 जो कि माइनस का तीन, y1 माइनस का दो, नीचे आ जाओ x2 जो कि वन और ये जीरो और x ये जीरो। देखा जाए y माइनस टू ऐसे माइनस का फाइव एक्स ऐसे, ये इतने आएगा तो five x plus y minus का टू is equal to zero, यही आंसर होगा। सावधानी हटी दुर्घटना घटी। कैसा लग रहा है ईमानदारी से बताइए। अभी आठ क्वेश्चन और कराए जाएंगे। जी हां दोस्तों, कितने क्वेश्चन कराए जाएंगे? आठ क्वेश्चन और कराए जाएंगे।
बोलो मगर प्यार से। दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और जिसके भी पेपर में किस्मत में ये क्वेश्चन आया होगा वो बच्चा छोड़ देता तो ही अच्छा था, ठीक है, क्या कर देता, छोड़ देता, ठीक है। ये एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर फिर से 72 1 2 में आ जाए तो आप सीख जाओगे, तो जान जाओगे, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है, आप गूगल में सर्च कर लेना the angle between two circles, ठीक है, टू सर्कल्स के बीच का, तो ये कॉस थीटा के टर्म्स में फॉर्मूला होता है, ठीक है, कॉस थीटा के टर्म्स में फॉर्मूला होता है। इसे बहुत अच्छे से याद कर लेना फॉर्मूले को। और क्या होता है देखो, कॉस थीटा दोनों के बीच की दूरी, तो cos theta d square minus R one square minus R two square upon two R one into R two, ये फॉर्मूला होता है। ये कुछ जगह आपको ये फॉर्मूला दिख जाएगा कि कॉस थीटा बराबर d square minus R one का square R two square upon two R one R two मिल जाएगा कुछ जगह। कुछ जगह प्यारे दोस्तों इसको लगाने में आपको समय लग सकता है, तो इसका दूसरा फॉर्मूला भी मार्केट में है, ज्यादातर लोग यही लगाते हैं, cos theta C one plus C two minus का टू जी वन और जी टू माइनस का F one F two upon two R one R two. मैं आपको बिल्कुल सत्य बताऊं, मुझे भी याद नहीं था। अगर पेपर में मैं भी जाता तो सीधी सी बात है, मैं साफ शब्दों में, मैं झूठ बोलता ही नहीं, मुझे भी नहीं याद था। असली बात यही सत्य है और इसको आज जान लो, ये फॉर्मूला होता है। मैंने फिर धीरे से इसको याद करने की कोशिश की और याद दो चार दस बार लिखेंगे तो याद मुझे भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला होता है कॉस थीटा बराबर C one plus C two minus का two G one G two minus का F one F two upon two R one R two. अब करना क्या होगा, इन दो इक्वेशन से वैल्यू उठाकर यहां रखनी होगी, उसके बाद आंसर आएगा। इतिहास गवाह है, इतना आसान नहीं है, सीधी सी बात है, इतिहास गवाह इतना आसान नहीं है। तो इसको छोटा किया जाएगा।
दिख रहा है ना, थोड़ा इधर लाना, अब दिख रहा है ना? पहले बोलो हाँ कि सर दिख रहा है, कोई तो बोलो। सीजीएल मेंस में भी ऐसा क्वेश्चन नहीं आता, ठीक है। इनको भी छोटा किया जाएगा क्योंकि अभी सॉल्यूशन बताना है। थोड़ी मजबूरी है क्योंकि आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करना होता है बच्चों, समझ गए ना। तो थोड़ा सा सबको दिख रहा है, not a big deal. अब देखते हैं खेला को, कुछ वैल्यू हम यहीं भरने की कोशिश करते हैं, तो एक लाइन ऊपर भर देंगे, एक लाइन नीचे। जैसे यहां टू जी एक्स होता है तो उसके हिसाब से अगर मैं जी वन देखूं, यहां से जो निकलेगा वो माइनस का सिक्स निकलेगा। जी टू देखूं, सॉरी माइनस का सिक्स निकलेगा, जी वन हमारा माइनस का सिक्स निकलेगा। अरे इक्वेशन नहीं बताई थी, x square plus y square plus का two g x plus two y two f y plus c बराबर जी वन माइनस का सिक्स निकलेगा, एफ वन जो निकलेगा वो माइनस का थ्री निकलेगा और जो सी वन निकलेगा वो इकतालीस निकलेगा। अगर मैं जी टू की बात करूं तो जी टू यहां से जो निकलेगा वो हमारा के बाई टू निकलेगा, ये जी टू। एफ टू जो निकलेगा वो थ्री निकलेगा और जो सी टू निकलेगा वो माइनस का फिफ्टी नाइन। अभी हमें आर वन are to को भी कैलकुलेट करना है, इसीलिए तो खेला है इसमें। आर वन कैसे, तो आर वन निकलेगा टू जी वन, मतलब जी वन का स्क्वायर टू एफ वन का स्क्वायर माइनस का सी। ऐसे क्वेश्चन छोड़ने चाहिए पर मैं करा रहा हूं। जी वन यानी छह का छत्तीस, एफ वन तीन का स्क्वायर नौ माइनस इकतालीस, तो ये पैंतालीस में से इकतालीस चार आया, रूट में बाहर आएगा दो, त्रिज्या दो आर वन। अगर मैं are to निकालूं तो इसी में जी टू एफ टू और सी हो जाएगा, समझ गए ना। तो are to की वैल्यू के स्क्वायर बाई फोर, तीन का स्क्वायर नौ और माइनस माइनस प्लस यानी फिफ्टी नाइन।
माइनस माइनस प्लस यानी 59। यहां थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा, डरना नहीं है, डरना नहीं है, जो डर गया बाकी कुछ नहीं। और ये 68 हो जाएगा। अब उठाकर रख दो, थोड़ी सी कैलकुलेशन क्या है ज्यादा है, सब सिखाएंगे क्योंकि हम छोड़ेंगे नहीं। कॉस थीटा, थीटा बराबर 45 यानी कॉस 45 की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू। पहले बोलो हाँ भाई थीटा बराबर 45 दिया गया है क्वेश्चन में, देखो गिवन है, जब यहां रखोगे तो one by root two. C one की वैल्यू इकतालीस आया, सी टू की वैल्यू अरे दिख रहा है ना तो बोलना ही नहीं, सी टू वैल्यू माइनस का 59 आया, माइनस का टू जी वन और जी टू, जी वन की वैल्यू माइनस का सिक्स है, जी टू की वैल्यू के बाई टू है, एफ वन एफ टू तो माइनस का माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थ्री इंटू थ्री, नीचे आ जाओ two R one R two, तो आर वन तो दो हो गया, are to क्या है K square by four plus sixty eight. थोड़ी सी कैलकुलेशन है पर प्रकाश अवस्थी कानपुर वाले मानेंगे नहीं, कर देंगे। इससे ये रूट टू आया, ये चीज यहीं ले आओ तो ऊपर हो गया two root two K square by four plus sixty eight हो गया। कैलकुलेशन काफी है, हम्म, कोई बात नहीं। माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, दो से दो कटेगा यानी सिक्स के हो जाएगा, ठीक है। ये नौ है जो कि प्लस का, ये फिफ्टी नाइन है तो पचास इधर, तो माइनस का नौ हो जाएगा, समझ गए होंगे। और ये पचास हो गया, माइनस का नौ हो गया, ठीक है। अरे बोलो हाँ, दोनों का होल स्क्वायर कर दो, होल स्क्वायर करोगे तो ये आठ हो जाएगा, इसका स्क्वायर तो आठ होगा, ये K square by four plus sixty eight ऐसे रहेगा, छह का छत्तीस के स्क्वायर हो जाएगा, नौ का इक्यासी हो जाएगा, भाई करना पड़ेगा, चौवन नचो को चौवन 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 दूना एक सौ आठ के हो जाएगा।
दोस्तों इसके बाद की कैलकुलेशन करो तो यहां पर k की दो वैल्यू निकल के आएंगी। थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, थोड़ा सा क्या वो तो देख ही रहो, भर भर के कैलकुलेटिव हो गया। थोड़ा सा कहीं फॉर्मूला कोई गलत गलत तो नहीं लिख दिया है, बस ये सोच रहा हूं। दोस्तों हल्का सा मिस्टेक कहीं ना कहीं हुआ है, वरना ये इतना बन नहीं रहा था कैलकुलेटिव। ये राइट है, इसके फॉर्मूले में कुछ गड़बड़ है इस वाले में। ओके ना ना ना, C1 plus C2 minus का two G one G two, two यहां होगा, मतलब ये होता है। Sorry for that, C1 plus C two, एक बार इसको सही से कर लेना भाई। देखो मजबूरियां होती हैं, मैंने पहले बताया था कि मैंने याद किया है, ठीक है। Two R one R two, इसीलिए कैलकुलेशन बढ़ती जा रही है। वही मैं सोचूं इतना तो मैंने जब सॉल्व किया तो इतना नहीं गया, यानी ये चीज ज्यादा हो रही है, यानी यहां पर टू का गुणा और होगा, ये फॉर्मूले में टू होगा मेरे भाई। अब तो आपको भी याद रहेगा two G one G two, two F one F two, ठीक है, two G one G two, two F one F two, two G one G two, two F one F two, ठीक है, इसीलिए बड़ा होता जा रहा है। अब यहां चीज ले आओ, सॉरी फॉर that, क्या करें, मज कराएंगे भैया, छोड़ना है पेपर में आपको तो सीधी बात है। अठारह इकतालीस फिफ्टी नाइन, इसलिए ये कट जाएगा। वही मैं सोचूं इतना बड़ा क्यों हो रहा है। छह दूनी बारह, दो से काटोगे तो छह के के बराबर। अब स्क्वायर कर दो तो ये आठ ऐसे हो जाएगा, K square by four plus sixty eight ऐसे हो जाएगा, छह का छत्तीस के स्क्वायर हो जाएगा, दो के चौंतीस के हो जाएगा। समझ गए ना कैसे? ये यहां आया चार से भाग तो टू के स्क्वायर, छत्तीस में ये घटेगा तो चौंतीस के हो जाएगा, बाकी ये ऐसे ही चला जाएगा, यानी सिक्सटी एट इंटू एट, चौंतीस से ये दो बार में गया, यानी के स्क्वायर बराबर सोलह, के बराबर प्लस माइनस चार, ये इसका आंसर। ऐसे क्वेश्चन को पेपर में छोड़ना होता है, ये बात याद रखना, ठीक है दोस्तों।
चुन चुन के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं मोहब्बत से, ठीक है। फॉर्मूला अब सही कर दिया है, चिंता मत कीजिए, ठीक है, फॉर्मूला सही कर दिया, ठीक है। मैंने पहले ही बताया था कि जब पेपर में आप चाहें तो मेरा वीडियो में आज ही के सुन भी लें, हमने साफ शब्दों में बोला था कि अगर पेपर में ये क्वेश्चन आता तो prakash sir भी गलत कर देते। क्यों? क्योंकि हम railway एसएससी पढ़ाते हैं, अब ये इलेवन ट्वेल्थ की मैथ में आ गया, ठीक है। तो यहां पर फॉर्मूला बेस्ड ये क्वेश्चन है, यहां मिस्टेक थी उसको हमने सही कर दिया, टू एफ वन एफ टू, ठीक है। और जब करोगे तो ये ऐसे आएगा, हो सकता है इसका इससे भी ज्यादा शॉर्टकट हो, फिलहाल ये फॉर्मूला बेस्ड है, मैंने आपको कराने की हिम्मत की, सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात, मैं चाहता तो क्वेश्चन ही हटा देता, नहीं, हर चीज सिखाया जाएगा। तो इसको एक दो बार जब आप लगा लेंगे तो ये क्वेश्चन आसान हो जाएगा, उससे पहले नहीं, समझ गए। अब होता है, कहता है मेरे भाई प्यारे दोस्तों, question number 19, A one A two A three and A N belongs to real number, then इतना एज्यूम इट्स लीस्ट वैल्यू, मान न्यूनतम हो, मान न्यूनतम हो, मान न्यूनतम हो, ये बोला जा रहा है। तो देखा ये जाए कि ये चीज होल स्क्वायर के पैटर्न पे है, न्यूनतम मान कब होगा उसको भी समझा जाए। न्यूनतम तभी होगा, देखो इसको याद किया जाता है मोटा मोटा, न्यूनतम तभी होगा जब आप A one plus A two plus A three plus A N करोगे और एन से भाग दोगे, ये x का मान होगा, इसे याद कर लीजिए, तभी इसका मिनिमम आएगा। बाकी में क्या है कि ऊपर वाली का वैल्यू डबल पर एन से भाग नहीं जा रहा है, तो ये तो बहुत बड़ा होगा जब घटेगा, और यहां एन ई का गुणा कर दिया तो और बड़ा होगा, यहां टू का गुणा करके ये तो ये बड़ा, मतलब x जो आ रहा है वो यही होगा कि जो इसके अंदर है A one A two A three and A N, उसका योग करो और एन से भाग दोगे तभी न्यूनतम होगा। यानी इस चीज को आप तैयार कर लो। कहता है वह अनुपात जिसमें बिंदु चार पांच दो बिंदु दो तीन और सात आठ को मिलाने वाली रेखा को विभाजित करता है। दोस्तों बहुत प्यार से हमने ये पहले भी पढ़ाया हुआ है क्वेश्चन, ठीक है, और आया भी है एग्जाम में, हिम्मत नहीं हारता हूं मैं, ना ना। देखो वह अनुपात जिसमें चार पांच दो बिंदु दो और तीन, दो और तीन, सात और आठ, यहां पर रेशियो m1 और m2 होगा, और ये चार और पांच, मतलब समझ गए ना, ये चार और पांच, हमें ये सॉरी ये बिंदु दिए गए हैं, ये बिंदु चार और पांच दिए गए जो हम लोग नहीं निकालते हैं कि x बराबर x1 m1 m2 ऐसे करके निकालते थे ना, वही वाला, ठीक है, वो दिया गया और ये m1 m2 हमें चाहिए।
धैर्यपूर्वक सीखो मेरे प्यारे दोस्तों। अब आप लोग जानते हो कि हम कैसे लगाते हैं, हम इसका इसमें गुणा करते हैं और इधर का इसका और इसका इसमें करते हैं। वही फॉर्मूला है जो आपने पढ़ा है, आपने पढ़ा होगा x one M two plus plus x two M one upon M one plus M two. बात वही हम ऐसे ही करते हैं। देखो दो का गुणा एम टू में किया, सात का एम वन में किया, M one plus M two का योग किया, ये बराबर एक्स के, और यहां एक्स क्या है, चार है, कर दो तो ये two M two plus seven M one ऐसे आया, फोर एम वन ऐसे आएगा और फोर एम टू ऐसे आएगा। बोलो मगर प्यार से। उसके बाद देखिए यहां चार एम वन, चार एम वन है, यहां सात, तो यानी थ्री एम वन हो गया। ये चीज यहां जाएगा तो टू एम टू आएगा, यानी M one upon M two की जो वैल्यू होगी वो टू बाई थ्री हो जाएगी। The right answer of this question guys two is to three होगा। ऐसे क्वेश्चन हम पहले भी करा चुके हैं, बोलो मगर प्यार से। चलिए दोस्तों, मेहनत का खेल है, मजाक का खेल नहीं है, मेहनत का खेल है। कहता है निर्देशांक अक्ष के समीकरण इतने द्वारा बनाए गए अंतःखंड। ये एक आसान क्वेश्चन है। जैसे आपने इंटरसेप्ट वाला x, x, x upon A Y upon B बराबर वन सिखाए तो ये ए और बी होते हैं, यहां तीन हो गए, यानी x upon A Y upon B और जेड अपॉन सी बराबर वन, इस पैटर्न पे लाना है। तेरह तीन दो हजार इक्कीस ntpc का ये क्वेश्चन है, तो आप खुद ही समझो। ये क्वेश्चन आप पूरे यूट्यूब में देखिए, अभी किसी ने नहीं पढ़ा है, ये बात हकीकत है। छह से भाग दे दो, पर हमें इस पैटर्न पे इसको बनाना होगा। छह से भाग दिया तो सभी में छह से भाग दे दो ऐसे करके, पर अभी ये पैटर्न नहीं बना। अब ये क्या लिख सकते हैं, x तीन, तीन का छह में तो ये दो आया, यहां प्लस करो तो y, अब छह में माइनस चार का भाग दोगे तो माइनस का तीन बटा दो, यहां प्लस करो छह में माइनस दो का भाग दोगे तो माइनस का तीन आएगा और ये वन। अब गौर से देखो ऐसा नजर आ रहा होगा, यानी अगर मैं इसका आंसर की ओर जाऊं तो ये टू होगा, माइनस का थ्री बाई टू और माइनस का थ्री होगा, जिसमें ये होगा वही एबीसी का मान होगा। ठीक है, तो two minus three by two और माइनस का थ्री।
कहता है निर्देशांक अक्षों इतने से बने त्रिभुज का क्षेत्रफल। देखो निर्देशांक मतलब एक्सिस हो रहा है और यहां आपका क्षेत्रफल, इसका नियम है 2x प्लस थ्री वाई बराबर सिक्स, ये सब पढ़ाया हुआ है। देखो बाकी निर्देशांक अक्षों से बन रहा है। मान लो आप मान लो यहां एक्स एक्सिस लिखे, मैं आपको समझा दे रहा हूं, अगर एक्स एक्सिस लिखेंगे तो y बराबर जीरो रखोगे तो x बराबर तीन आएगा, मतलब थ्री कॉमा जीरो हो गया। अगर y एक्सिस लिखोगे तो x बराबर जीरो लिखोगे तो y बराबर आ जाएगा कितना, दो आ जाएगा, यानी जीरो कॉमा दो। जब आप सॉल्व करोगे तो यहां पर ऐसी ये चीज थ्री कॉमा जीरो हो जाएगी, ये चीज जीरो कॉमा टू, और ये दूरी तीन हो जाएगी, ये दूरी दो हो जाएगी। राइट एंगल का एरिया चाहिए, यानी एक बटा दो, दो गुणा तीन, यानी तीन इज द राइट आंसर. तो क्वेश्चन नंबर 22 का जो आंसर आएगा वो तीन आएगा, तीन आएगा, तीन आएगा। कोई तो बोलो हाँ सर तीन आएगा। एक तरीका ये हो गया। एक तरीका क्या है कि एक्सपर्ट चॉइस कहते हैं, ये चीज दो है, ये चीज तीन है, तो दो गुणा तीन ही कर दो, बस हो गया, मुद्दा ही खत्म। पर ऐसे की जगह, इसकी जगह आप पहले ऐसे कर लो, पहले छह से भाग दे दो, ज्यादा आपको एक्सपर्ट चाहिए, छह से भाग दे दो, तो x बाई थ्री हो गया, y बाई टू हो गया बराबर वन। ऐसे करने के बाद करते हैं एक बटा दो, ये तीन और दो का गुणा, तो भी आंसर तीन आएगा। ठीक है, तो ऐसे भी किया जाता है। इसके दो तीन मेथड और भी होते हैं, तो वो धीरे धीरे आपको ज्ञान की प्राप्ति है। बोलो बोलो, टेल टेल। चलिए दोस्तों, जबरदस्त क्वेश्चन कराएंगे, कुछ नहीं छोड़ेंगे। कहता है रैखिक समीकरण इतना एक्स एच के ग्राफ के बीच का कोण का माप ज्ञात कीजिए। प्यारे दोस्तों एंगल चाहिए, हम लोग पहले से ही जानते हैं क्या इसका स्लोप चाहिए एक तरीके से। हम लोग वैसे भी जानते हैं y बराबर mx प्लस सी के फॉर्म में होगा तो स्लोप निकल आएगा। माइनस का पैंतीस वाई ऐसे रखो बराबर का, या आप ऐसे देख लो पैंतीस एक्स माइनस पैंतीस वाई प्लस पंद्रह बराबर जीरो। अगर इसका स्लोप चाहिए, प्रवणता जिसे कहते हैं, तो पैंतीस अपॉन माइनस पैंतीस, मतलब x का कोफिशिएंट, y का कोफिशिएंट और माइनस सिंबल, तो माइनस माइनस प्लस, ये एक आ गया। और अगर एक आ गया तो यही टेन थीटा के बराबर होता है बच्चा, थीटा बराबर 45। इसका आंसर 45 डिग्री आएगा।
ये क्वेश्चन हमने सबसे पहले आज से चार से पांच महीने पहले थ्योरी में कराया है, थ्योरी के रूप में। ये क्वेश्चन एसएससी का है, ये क्वेश्चन chsl में आया हुआ क्वेश्चन है। सेम क्वेश्चन chsl के एग्जाम में सभी को मालूम है कि प्रकाश अवस्थी ऐप में Geometry के 400 क्वेश्चन का सॉल्यूशन फ्री कर रखा है, उसमें ये क्वेश्चन दो बार उसमें हमने वेल मैनर कराया हुआ है। हम आपको यहां सीधे याद कराएंगे, वरना गूगल से सर्च कर लेना क्योंकि बड़ा हो जाएगा, आप परेशान हो जाओगे। सीधे इसको याद किया जाता है। वृत्त पर एक बिंदु से खींची गई, अगर थ्योरी इसकी पढ़नी है तो प्रकाश अवस्थी ऐप में थ्योरी पड़ी हुई है इसकी, ठीक है, एसएससी का क्वेश्चन है। तो यहां पर एक्स ए स्क्वायर, ये बी स्क्वायर, ये सी स्क्वायर, तो जो ये तीनों वृत्त का जो एबीसी हो जाएगा वो आर इन जीपी में हो जाएगा। एबीसी जो, भाई ये पैटर्न ध्यान रखना, पहले ए फिर बी फिर सी, जैसा नाम हो, तो ये आर इन जीपी में हो जाएगा। हमने कई बार यूट्यूब में इसका बड़ा सॉल्यूशन भी दिया है, तो हमने रटवाया है कि बी स्क्वायर बराबर ए सी। अब इसका कंपैरिजन बी की पावर एम, ए की पावर एन, सी की पावर पी, यानी एम बराबर दो हो जाएगा, एन बराबर वन और पी बराबर वन। याद कर लेना, यही रिजल्ट आता है इन तीनों से। करोगे सॉल्व परेशान हो जाओगे। कह रहा है m plus N plus P plus दस, और बाकी आपको थ्योरी चाहिए तो प्रकाश अवस्थी ऐप में Geometry के 400 क्वेश्चन कराए हैं, उन्हें कर लेना, जीवन सुखमय हो जाएगा। उसी में ये क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है, है कोऑर्डिनेट का पर Geometry में ही दिया गया है। चौदह इज द राइट आंसर, बढ़िया क्वेश्चन, नो डाउट। अंतिम क्वेश्चन बड़े प्यार से सीखेंगे। क्या कहता है? कहता है एक्स अक्ष पर उन बिंदुओं की संख्या ज्ञात कीजिए जो बिंदु 2,3 से सी इकाई की दूरी पर है। देखो एक्स अक्ष से अब 2,3 तो 2 तो ये दूरी होगी और 3 ये दूरी होगी, तो कहीं पॉइंट ये कहीं 2,3 है, पहले बोलो हाँ। और हमें कह रहा है एक्स अक्ष पर उन बिंदुओं की संख्या ज्ञात कीजिए जो बिंदु 2,3 से सी इकाई, और सी की वैल्यू लेस देन 3 दे दिया। अब सी की वैल्यू लेस देन 3 दे दिया तो ये दूरी है, तो ये दूरी तो 3 है, और कह रहा है लेस देन सी जो दूरी है वो लेस देन 3 है, वो तो कहीं पर भी कोई बिंदु नहीं है, यानी यहां शून्य आंसर आएगा क्योंकि कोई बिंदु नहीं है। जो दूरी है वो एग्जैक्ट 3 दूरी पर यह बिंदु है और कहीं कोई बिंदु नहीं है, इसलिए जीरो, कोई भी नहीं होगा, जीरो आंसर।
ग्यारह दो दो हजार इक्कीस इवनिंग शिफ्ट में आया। क्या कहता है? कहता है भैया the area of the triangle form by the lines of this one which with the coordinate axis, very very important. चाहे group d का बच्चा देख रहा हो, चाहे ntpc का बच्चा देख रहा हो, ये जो सेशन है वो आग लगा देगा। जी हां, ये सेशन आग लगा देगा और हिम्मत बानिए और चीजों को सीखिए। अभी तक आपने जो एरिया सीखा हुआ है उसमें तीनों कोऑर्डिनेट दे दिया गया या तीनों इक्वेशन दे दिया गया, उसके बिहाफ पर होता है। पर ये एरिया कैसे होता है, इसमें हम दो चीज बता देंगे। देखो, पहला तो आप पहले बेसिक से समझ लो, two x minus four y minus seven is equal to zero, this is the equation number one. और जब कहते हैं निर्देशांक अक्षों के साथ, तो जब हम एक्स एक्सिस लेंगे तो y बराबर जीरो, तो ये दूसरी इक्वेशन, और जब y एक्सिस लेंगे तो x बराबर जीरो, ये तीसरी इक्वेशन हो गया। फिर इसमें क्या है कि तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल सॉल्व करो, उससे आंसर आप निकालोगे। साफ सुथरी बात है भाई, ये तो ऐसे बन गया ना। पहले बेसिक से समझा रहा हूं मैं, अभी तो मैं खेला कराऊंगा, अभी तो मैं खेला कराऊंगा। अब इसमें कोई बड़ा इशू नहीं है, ये जीरो कॉमा जीरो हो गया, ये पहला तरीका समझ लो, ये जीरो हो गया, इधर इसको करो तो कुछ ना कुछ आएगा ही आएगा। क्या आएगा, सात उधर गया चार, तो सात अपॉन माइनस चार, समझदार हो। यहां y जीरो है तो सात बटा दो आएगा। अब फिर आप वही लगाओ जो आप जानते हो, जीरो कॉमा जीरो दुनिया कॉमा जीरो, समझ गए, जैसे नहीं जीरो कॉमा जीरो, फिर सात बाई दो कॉमा जीरो, जीरो कॉमा माइनस का सात बटा चार, उसके बाद पहला वाला रिपीट करोगे तो एरिया जो आपका आता है, याद रहे हम आपको कई सारे कॉन्सेप्ट सिखाएंगे, ये नहीं कि सर इतना बड़ा क्यों करा रहे हो, निपट गया निपट गया, ये बचा ये निपट गया, ये निपट गया, ये निपट गया, तो ये हो गया उनचास बटा आठ, वो माइनस माइनस प्लस माइनस ही मॉड में रहता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, चार दूना आठ, यानी इसका आंसर ये आएगा, देख लो किसी में है सोलह करके, तो उनचास बटा सोलह is the right answer of this question. तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का आंसर तो यही आएगा। तो बच्चा हमसे कहता सर इतना बड़ा करना होता तो आप ही हो, बोलो बोलो, तो बच्चा हमसे ऐसा करता है, तो फिर प्रकाश मेथड कब काम आएंगे, पर बच्चा शेयर नहीं करता, पता नहीं, ठीक है, ये नहीं समझ में आता मुझे। सपोर्ट बहुत जरूरी चीज होती है।
तो बच्चा इतना मेहनत करके कर रहा है। अब जो prakash sir स्टूडेंट है वो इसके कॉन्सेप्ट को याद रखता है। कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट क्या है? जैसे x अपॉन ए, जैसे, जैसे नहीं x एक्सेस वाई एक्सेस बोल दे, तो x upon a plus y upon b बराबर वन बना लो, और एरिया में कुछ नहीं करना है, ए गुणे मतलब वन बाई टू ए गुणे बी, बस इतना ही एरिया करना है। ये prakash sir स्टूडेंट करते हैं। सर कैसे? देखो यहां लिखा है two x minus four y बराबर सात हो गया, तो आप भाग दोगे तो x अपॉन सात, दो से भाग दोगे ये प्लस ऐसे कर लो, y अपॉन सात माइनस का चार, बस बराबर वन बना लिया। अब तुम ठहरे prakash sir स्टूडेंट गलती से, और जब prakash sir स्टूडेंट हो तो फिर तो खेल गए ना, फिर तो खेल गए ऐसे। उनचास अपॉन सोलह, माइनस का सिंबल नहीं लेना क्योंकि एरिया कभी निगेटिव नहीं होता। तो आप इतनी सारी मोह माया से दूर, इतने में खेला हो गया आपके साथ, कैसा लगा? That is called Prakash solution. और याद रहे, जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। चलिए तो चीजों को सीखेंगे मगर प्यार से। जब प्लस का आएगा तो आउटसाइड होगा, जब माइनस का आएगा तो इनसाइड होगा, और जब जीरो आएगा तो लाइज ऑन इट होगा। ठीक है, हमने उल्टा बोल बैठे थे, प्लस का आएगा तो आउटसाइड होगा, माइनस का आएगा तो इनसाइड होगा, ठीक है, और जीरो आएगा तो लाइज ऑन इट आएगा। तो शब्दों को सही करना पड़ेगा, पहले ही छब्बीस ही गलत बता दिया, उसके लिए क्षमा प्रार्थी। ठीक है, फिर से सीख लेते हैं। The position of the point three comma four with respect to the circle x square plus y square minus का three x minus four y plus one is equal to zero. तो थ्री फोर रखोगे, थ्री का स्क्वायर नाइन होगा, चार का सोलह होगा, तीन त्रिका नौ हो गया, चार चक्कू सोलह हो गया, प्लस वन हो गया। यहां पर देखेंगे तो आपके सामने प्लस का वन आया, प्लस का वन आया तो ये लाइज आउटसाइड ऑफ इट, मतलब बाहर की ओर, ठीक है, इसके बाहर होगा। तो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया छब्बीस में।
27 आपको हमने बताया, कैसे बताया हम प्रॉपर बता दे रहे हैं। The area of the triangle form the line इतना विद द कोऑर्डिनेट एक्सिस। उसमें हमने क्या किया, two x minus four y minus seven is equal to zero, this is the first equation. X और वाई एक्सिस, तो एक्स एक्सिस में वाई बराबर जीरो और एक्स एक्स, वाई एक्सिस में एक्स बराबर जीरो, इससे सॉल्व किया, ये इसके कोऑर्डिनेट और ये हमने एरिया निकाल लिया। फिर दूसरा तरीका हमने आपको ये बताया कि two x minus four y minus seven is equal to zero, तो मासूम से दोस्तों, तो इसमें क्या हुआ कि x upon a plus y upon b बराबर वन, तो one by two a into b इसका एरिया होता है। करते कैसे जी, two x minus four y बराबर सेवन, तो सात से भाग दोगे तो x upon seven by two plus y upon seven upon minus four is equal to one, तो one by two seven by two into seven upon minus four is equal to forty nine by sixteen. ये एरिया हो गया हमारा, ठीक है, उनचास बटा सोलह। तो ये चीज आप सीख गए। यहां पर चीजों को हटा रहे हैं क्योंकि मिस्टेक हुआ था, तो सही से बता दे रहे हैं। जब प्लस का आएगा तो आउटसाइड होगा, माइनस का आएगा तो इनसाइड होगा, और जीरो आएगा तो लाइज ऑन इट होगा। रखो वन और टू, तो वन का स्क्वायर वन, दो का चार और माइनस का तीन हो गया, चार दूना आठ हो गया, प्लस वन। जब इसको देखा तो ये माइनस का आया, जब माइनस का आया तो वृत्त के भीतर लाइज इनसाइड द सर्कल। अट्ठाईस का answer lies inside the circle आएगा। बोलो मगर प्यार से, ठीक है। चले अट्ठाईस के बाद उनतीस नंबर कहता है दो बिंदु इतना और इतने के बीच की दूरी क्या होगी। प्यारे दोस्तों डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट आप जानते हो बच्चा कि under root x minus x one का whole square y minus y one का होल स्क्वायर। जब आप लगाओगे तो ये a square cos square alpha और a square sine square alpha हो जाएगा। आप देखोगे कि हम अंडर रूट में ए स्क्वायर होगा तो इसका आंसर मॉड ए होगा। सर मॉड ए क्यों होगा? देखो मॉड ए का मतलब हुआ कि ये पॉजिटिव आएगा, ठीक है, मॉड ए में पॉजिटिव होगा। सर अगर हम ए भी कह दें तो ये भी तो पॉजिटिव होता है, यहां फिर इशू हो जाएगा। सर इशू कैसे हो जाएगा? अगर, अगर ये वैल्यू माइनस का टू कॉस अल्फा होता तो आप कहते सर ए की वैल्यू तो माइनस टू, तो आप माइनस टू बाहर बोल दोगे तो गलत हो जाएगा। अगर यहां माइनस टू भी है तो भी प्लस का टू होगा। दैट्स वाई इस क्वेश्चन का आंसर मॉड ए सही है, ठीक है, तो इसका आंसर मॉड ए राइट होगा। समझ गए।
तो चीजों को सीखना पड़ता है प्यार से और मोहब्बत से। चलिए दोस्तों, अब ये क्वेश्चन जो आया, कहता मूल बिंदु से रेखा इतने इतने की दूरी ज्ञात कीजिए। देखिए मूल बिंदु से रेखा इतने इतने की दूरी, तो ये पॉइंट आप जानते हो, जैसे इक्वेशन आपके सामने दिया गया A X one B Y one, समझ गए, C upon under root A square plus B square होता है। तो मूल बिंदु से देखा जाए तो मूल बिंदु के जो कोऑर्डिनेट होते हैं वो जीरो जीरो होते हैं, यानी ये जीरो जीरो तो ये तो समाप्त हो गया, यानी c upon under root A square plus B square. C की वैल्यू सिक्स है, under root A square plus B square, A square plus B square, A square, A square हो जाएगा यानी चार का स्क्वायर सोलह, ए स्क्वायर हो जाएगा चार का स्क्वायर सोलह और बी हो जाएगा तीन का स्क्वायर नौ, ए चार का स्क्वायर सोलह और बी हो जाएगा तीन का स्क्वायर नौ, यानी छह बटा पांच इसका आंसर आ जाएगा। सभी लोग तेजी से कमेंट करो और बताओ हाँ सर क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलिए तो प्यार से सीखिए। कहता है निर्देशांक अक्ष के समा साथ समतल इतने द्वारा किए गए अंतःखंड। देखिए आसान क्वेश्चन है, three x minus four y minus का टू जेड बराबर सिक्स। इसमें करना क्या होता है बच्चा, जैसे यहां पर x upon A plus y upon B और जेड अपॉन सी बराबर वन, और ये हमें ए बी सी का मान चाहिए, ऐसे बनाना है। तो जैसे यहां x लिखो छह ऐसे तीन से भाग दोगे ऐसे, y plus लिखो छह ऐसे माइनस के चार से भाग दोगे, यहां z लिखो छह ऐसे माइनस के टू से भाग दोगे और बराबर किसके, वन के। दोस्तों देखा ये जाए ये चीज, ये चीज और ये चीज, ये हमारा टू हो जाएगा, ये माइनस का थ्री बाई टू हो जाएगा और ये माइनस का तीन हो जाएगा। ठीक है, the right answer of this question guys two minus का थ्री बाई टू और माइनस का थ्री, लेटेस्ट ntpc का क्वेश्चन। एक बच्चा कह रहा है सर आप खुद ही पढ़ लो, खुद समझ लो। अरे देवता भगवान, ये आप ही के लिए तो लिखा है प्रभु, बता दो, पड़ोसी के लिए लिखा है का आए कि ऐसे बनाना है, अब कह दो यही करके दिखा दो, का आपका मालूम रहा है, पता नहीं कौन सी दुनिया से हो। अरे देवता।
26 नंबर क्वेश्चन में हमने क्या बताया कि अगर ऐसा क्वेश्चन हो तो अगर प्लस का आए तो आउटसाइड, माइनस आए इनसाइड, और उसी पर तो लाइज ऑन इट। यहां प्लस का 1 आ गया तो यहां क्या हुआ, आउटसाइड हुआ। अब इसमें कौन सा ज्ञान दे। 27 नंबर क्वेश्चन में हमने आपको पहले बताया कि ये two x minus four y minus सात बराबर जीरो, तो x upon a plus y upon b बराबर 1, तो यहां वन बाई टू ए और बी इसका एरिया होता है मोटा मोटा, तो इसको पहले कन्वर्ट किया गया प्रभु, आंसर निकाल लिया गया। 28 नंबर में प्रभु वही चीज है, पॉइंट रखा, माइनस वन आया, लाइज इनसाइड हो गया। प्रभु इसमें डिस्टेंस बिटवीन दो पॉइंट, तो under root a square mod a positive होना चाहिए, यानी ए, ठीक है, ए आंसर नहीं बोलेंगे, मॉड ए बोलेंगे। क्यों ए इसलिए नहीं बोलेंगे, अगर यहां माइनस का 2 होता प्रभु तो माइनस टू, तो फिर माइनस का 2 यहां गलत है, इसलिए मॉड ए बोलेंगे। यहां देवता आपके सामने बचपन की याद है मूल बिंदु से, तो ये फॉर्मूला लिखा गया आपके, तो फॉर्मूला भी समझ रहे हो, तो यहां रखोगे तो जीरो जीरो। अब सी, सी तो हमारा 6 होगा, नीचे 4 का स्क्वायर प्रभु 3 का स्क्वायर, इसमें आपके सामने बना दिया। भाई बचपन में हम लोग इतना पढ़ते थे, x upon a plus y upon b बराबर 1, यहां बस जेड अपॉन सी बराबर 1। अब ये टू माइनस थ्री बाई, अब क्या बताए मेरे भाई, अब बताओ इसमें कौन सा हम नया ज्ञान दे दे, एक एक लाइन के सोल्यूशन है, समझे। जनरल इक्वेशन सब में लिख दे रहे हैं, कोई देखने वाला सही से तो हो कि नहीं लिख रहे हैं, पता नहीं कौन सी दुनिया से हो। निम्नलिखित में से कौन सा बिंदु एक्स अक्ष पर स्थित होगा? अब बताओ एक्स अक्ष पे कौन सा स्थित होगा? अब एक्स अक्ष में क्या होता है, y बराबर जीरो होता है, पहले बोलो हाँ। अब इसमें कौन सा हम प्रचंड ज्ञान बता देंगे, जब y बराबर जीरो तो इसी में y बराबर जीरो है, बाकी किसी में y की पोजीशन जीरो नहीं है, मुद्दा खत्म, यही आंसर। और क्या मेरे भाई, which of the following point lies on the x axis, तो y बराबर जीरो होता है। अब इतना तो मालूम ही होगा, अब इसमें तो कोई वो नहीं कर सकते भाई। देखो नाइन्थ हो गया, टेंथ हो गया, इलेवेंथ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, अब स्कूल गए ही नहीं तो बातें अलग है, ठीक है। कहता है बिंदु इतना इतने से बने त्रिभुज का केंद्रक क्या होगा, सेंट्रोइड। r s aggarwal की किताब में वेल मैनर हमने सेंट्रोइड के बारे में चर्चा भी किया है, यहां पर भी बता देते हैं बच्चा। सेंट्रोइड में क्या होता है कि x one comma y one, x two comma y two और x three comma y three, और बच्चा यहां पर जब देखोगे तो जब हम x1 plus x two plus x three by three ये पॉइंट होता है, और y1 plus y2 plus y3 upon three ये सेंट्रॉइड का होता है मेरे भाई, ठीक है। अब इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इनका योग करो चार तीन सात, सात दो नौ, नौ बटा तीन हो गया, पांच नौ चौदह, एक पंद्रह, पंद्रह बटा तीन हो गया। तो तीन और पांच आंसर। अब कहते हो सर खुद ही पढ़ रहे हो तो पढ़ रहे हो, अब बताओ इसमें हम बताओ कौन सा रॉकेट साइंस बनाए, आए इतना करना है प्रभु। चलिए three comma five is the right answer, पढ़ा जाता है, ठीक है। अब अगर आप ntpc के लेटेस्ट क्वेश्चन लगा रहे हो तो इसका मतलब पुराने लगा के बैठे हुए हो, सीखे हुए हो, बस जो इच्छा वो कमेंट कर दो, टीचर को डिस्टर्ब कर दो, हद है, ऐसे काम नहीं चलता। कहता बिंदु इतना इतने से समान दूरी पर हो तो x और y के बीच संबंध ज्ञात कीजिए। अब ये बढ़िया क्वेश्चन है, अब खुद ही सोचो, निकाल लो, संबंध ज्ञात कीजिए। ये x कॉमा वाई है, ये फाइव कॉमा थ्री है और ये फोर कॉमा सिक्स है। अब कॉमन बात क्या है कि समान दूरी यानी ये सब डिस्टेंस बराबर हो, और डिस्टेंस बराबर है, पहले बात को समझो, डिस्टेंस बराबर है तो यहां पर क्या दो बिंदु के बीच की दूरी क्या होगी, x minus पांच का होल स्क्वायर और y minus तीन का होल स्क्वायर, तो जो दूरी ये होगी वही दूरी ये होगी। अब इसमें prakash sir कौन सा रॉकेट साइंस ला देंगे, वो तो लिखेंगे ही। अब दोनों की दूरियां बराबर होंगी तभी तो ये होगा, ये दोनों दूरी बराबर यानी दोनों इक्वेशन बराबर करो तो दोनों का स्क्वायर करके लिख दो तो रूट रूट हट जाएगा, इसका स्क्वायर करो तो एक्स स्क्वायर पांच का पच्चीस हो गया और दस एक्स हो गया, वाई स्क्वायर तीन का नौ हो गया, माइनस का सिक्स वाई हो गया। अरे बोलो हाँ, बराबर इधर आ जाओ इस वाले में, तो इसमें भी बच्चा क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा एक्स स्क्वायर चार का सोलह हो गया और माइनस का आठ एक्स हो गया, वाई स्क्वायर हो गया बच्चा छह का छत्तीस हो गया और माइनस का बारह वाई हो गया। अब इसमें देखो ये दोनों चीजें इससे कट गई। अब इसमें कह दो हमारी तरफ देख के बताओ कैसे बता दे, अब इसको स्वयं सॉल्व करो मेरे भाई। माइनस टेन ये तो ये प्लस का टू एक्स आ गया, ये सिक्स है इधर तो माइनस का सिक्स वाई आ गया। अब इधर देखो, सब इधर ही कर लो भाई, पच्चीस नौ चौंतीस होता है, पच्चीस नौ चौंतीस ये छत्तीस, यानी यहां दो ये ज्यादा है, दो और सोलह अठारह हो गया, बराबर जीरो। और क्या, और क्या, अब इसमें क्या है कि कोनो मैच ही नहीं कर रहा है, ये भी है, करेगा, दो से भाग दे दो, x minus three y plus nine is equal to zero, यानी थ्री वाई माइनस एक्स बराबर नौ, ऑप्शन नंबर डी हो गया। ठीक है, तो D is the right answer of this question, question number चौंतीस का। बोलो हाँ, बोलो हाँ, तो ये आंसर हो गया, आपके सामने हो गया। तो दोस्तों अच्छी चीजें सीखेंगे तभी आगे बढ़ेंगे, ठीक है, बढ़िया से बताते हुए। अब कहता है यदि बिंदु इतने से बने त्रिभुज का केंद्रक बताओ। अब केंद्रक के कॉमा वन, हमसे के का मान पूछ रहा है। अब या तो r s aggarwal की किताब से थ्योरी पढ़ लो, और या थोड़ी देर पहले हमने केंद्रक का बताया हुआ है क्या कि x1, x2, x3 का योग करो बटा तीन, y1, y2, y3 का योग करो बटा तीन, ऐसे करने से तीन कॉमा पांच मिल गया। तो अब इसमें कौन सा ज्ञान कर दो, अब लिख के बताओ, हर बार लिखा नहीं जाता, अब सीधे बस इसी को जोड़ो, तीन से भाग, वही के होगा, क्योंकि बगल में तो वन आना ही आना है, तभी तो वन लिखा हुआ है, सीधी सी बात है। तो दस तीन तेरह, तेरह में से सात गया, दस तीन तेरह, तेरह में से सात गया, छह, छह बटा तीन, के बराबर दो, मुद्दा खत्म। और क्या, अब कह दो सर इसके लिए भी रॉकेट साइंस, चलो भाई लिख देते भाई, कल को कह दो तुम सर बहुत ज्यादा हाईटेक कर दियो, ठीक है, बोलो हाँ। तेरह तीन दो हजार इक्कीस ntpc का क्वेश्चन, तो प्यार से पढ़िए, मोहब्बत से सीखिए। नहीं गुस्सा कभी कभी आ जाता है, समझ रहे हो, एक तो कोऑर्डिनेट पढ़ा रहे हैं ऊपर से, समझ रहे, डिस्टर्ब कर देते हो। दोस्तों अब पढ़ेंगे प्यार से, पहले भी पढ़ा रहे थे। कहता है माइनस टू कॉमा फाइव और वन कॉमा थ्री से गुजरने वाली सीधी रेखा का समीकरण। बच्चा सीधी रेखा का समीकरण आप जानते होंगे क्या, y minus y one, y two minus y one upon x two minus x one और x माइनस एक्स वन होता है। यहां पर आप वैल्यू रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। यहां पर इसे हम एक्स वन की नजर से देख लो और इसे वाई वन की, बाकी वो समझदार हो वाई टू की नजर से देख लेंगे। तो हम जब ऐसी नजर से देखेंगे तो y माइनस पांच ऐसे हो जाएगा, तीन में से पांच ऐसे घटा, वन में से माइनस माइनस प्लस हुआ और x में से माइनस माइनस प्लस हुआ। पहले बोलो हाँ, आप यहां से सॉल्व कर लो। हाँ, ऐसा नहीं है कि एक्सपर्ट लोग क्या करते हैं, स्लोप निकाल लेते हैं। स्लोप जैसे दो बिंदु का स्लोप निकाल लो और ऑप्शन में देख लो वही स्लोप है तो भी आंसर आ जाएगा। पर कभी-कभी आपका जैसे इस यहां से हमने स्लोप देख लिया, देखो ये एक तरीके से स्लोप आ रहा है माइनस का टू बाई थ्री, माइनस का टू बाई थ्री, तो देखो किसका स्लोप माइनस का टू बाई थ्री है, तो फिर वैसे आंसर वरना एक सॉल्व कर लो भाई इक्वेशन है। तीन यहां हो गया थ्री वाई, पांच है पंद्रह हो गया, माइनस का टू एक्स हो गया, माइनस का चार, ये बच्चा इधर आ जाएगा यानी प्लस का टू एक्स प्लस का थ्री वाई हो गया और ये माइनस का ग्यारह हो गया बराबर zero. The right answer of this question ये two x plus three y minus का ग्यारह, समझ गए? बोलो हाँ। और यहां से देखो minus two by three slope तो ये ही है, इसी की स्लोप है माइनस टू बाई थ्री, तो ऐसे हम आंसर भी निकाल सकते थे। तेरह तीन दो हजार इक्कीस का ये क्वेश्चन है, ठीक है, प्यार से पढ़िए, हमारे साथ पढ़िए, ठीक है। छत्तीस के बाद सैंतीस नंबर, अब देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इस पे विचार कीजिए, डरना नहीं है, डरने से नहीं बनेगा। कहता है निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण y अक्ष के समांतर एक रेखा का प्रतिनिधित्व करता है। अब एक रेखा का देखो y अक्ष के समांतर, तो पहले समझो, जैसे ये हमने ऐसे खींच दिया, पहले समझो, अब ऐसे हमने खींच दिया और ऐसे मैंने यहां लिख दिया x बराबर a, तो ये x बराबर a, तो ये तो y axis है ना, तो इसे हम क्या कह सकते हैं कि अगर x बराबर a लिख रहा है तो ये लाइन इसके पैरेलल हुई कि नहीं, क्योंकि ये परपेंडिकुलर में रहती है दोनों, ठीक है। तो ये इसी को बोल सकते हैं कि x बराबर a अगर हम करते हैं तो ये क्या आ रहा है, इस पे विचार कीजिए, ये क्या आ रहा है। तो आप कहोगे x बराबर a जो होता है ये parallel to the y axis और perpendicular to the x axis. भाई x बराबर a, तो ये दोनों पैरेलल हुए कि नहीं हुए? अब सर ये a क्यों? अरे देवता a कॉमा जीरो हम ऐसे ही तो लिखेंगे यहां पर, बोलो हाँ। तो यही होता है y axis के ये पैरेलल होगा और x axis के ये परपेंडिकुलर होगा। तो हमसे कह रहा है निम्नलिखित में कौन समीकरण y अक्ष के समांतर एक रेखा का प्रतिनिधित्व करता है, यानी हमें x बराबर a के पैटर्न पे, तो देखो y तो हो ही नहीं सकता, यानी ये निपट गया, ये निपट गया, एमा दुईठो वेरिएबल निपट गया, यानी फिर ये आंसर है। अब यहां से करके देख लो, ये इधर आया तो ये हो गया क्या थ्री एक्स, और चार में से तीन गया एक, यानी x बराबर वन बाई थ्री। समझ गए? तो ये आंसर होगा थर्टी सेवन का। अब ठोको लाइक, इसी बात में तो लाइक ठोको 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 लाइक।
समझे कि नहीं समझे? चले चले, बढ़िया बढ़िया सॉल्यूशन। अड़तीस नंबर कहता है m का धनात्मक मान जिसके लिए समीकरण इतने के मूल टू इज टू थ्री के अनुपात में है। अब टू इज टू थ्री के अनुपात में है तो अब यहां बच्चा कंफ्यूज आ गया कि हम कैसे करें। अरे ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गई बच्चा, इसमें तो कुछ करना ही नहीं। जैसे बारह x square m x plus six बराबर जीरो और इसके रूट आप ज्यादा हो तो टू अल्फा और थ्री अल्फा, क्योंकि इसी के अनुपात में बोल रहा है। बोलो हाँ। अगर हम यहां से देखें, आप मोटा मोटा देखो, अगर हम, हमें तो m का मान चाहिए ना, तो अगर हम मूलों का योग देखें सम ऑफ रूट्स, तो यानी फाइव अल्फा जो कि माइनस का माइनस बी अपॉन ए ये हो जाएगा, और प्रोडक्ट ऑफ द रूट तो इनका गुणा कर दो, सिक्स अल्फा स्क्वायर बराबर सिक्स बाई ट्वेल्व यानी वन बाई टू, यानी अल्फा स्क्वायर की वैल्यू एक बटा बारह आ गई। अब डरो नहीं, लड़ो, धनात्मक चाहिए निगेटिव नहीं, यानी इसका स्क्वायर कर दो। जब स्क्वायर करोगे तो ये 25 अल्फा स्क्वायर, तो अल्फा स्क्वायर एक बटा बारह हो गया। अब इसका स्क्वायर करोगे तो ये एम स्क्वायर अपॉन बारह हो गया, बारह से बारह निपटा दो, एम बराबर क्या आ गया पांच। दया कुछ तो गड़बड़ है, एक सेकेंड, बारह x square plus m x plus six is equal to zero, तो सम ऑफ रूट्स की बात कर रहा है, two alpha plus three alpha that means five alpha minus का एम अपॉन ट्वेल्व। अच्छा यहां बारह गुणे बारह होगा क्योंकि बारह का स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर कर रहे हो तो बारह गुणे बारह, तो एक बारह यहां गुणा हो जाएगा, मतलब समझ गए, बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, मतलब ये वैल्यू यहां रखोगे तो पांच का स्क्वायर पच्चीस, अल्फा स्क्वायर तो इसकी वैल्यू ये हो गया, एम स्क्वायर ये बारह का स्क्वायर एक चौवालीस ये आएगा। अब पच्चीस बारह पच्चीस बारह तो स्क्वायर रूट लोगे क्योंकि पॉजिटिव लेना है तो यहां से पांच आएगा, चार त्याय बारह तो यानी टू रूट थ्री हो जाएगा, और ये m की वैल्यू निगेटिव लेना ही नहीं है, यानी ten root three is the right answer. ठीक है, तो मिस्टेक होने से बच गया, अड़तीस का आंसर यही होगा, अड़तीस का आंसर यही होगा, यही होगा, यही होगा। बोलो हाँ, कैसा लगा?
चलिए ठोको like, ten root three is the right answer. अब कहता है एक रेखा दो बिंदु इतने से होकर गुजरती, इसका स्लोप बताइए। अब स्लोप क्या आप जानते हो कि टेन थीटा या m y two minus y one upon x two minus x one होता है, या आगे पीछे कर दो y one minus y two x one minus x two, जो तुम्हारी श्रद्धा हो। तो पांच में से चार गया और चार में से तीन गया, तो ये शायद वन ही आ रहा है, और वन जो वैल्यू होती है टेन में वो थीटा बराबर 45 डिग्री की होती है। कैसा लगा? 39, 5 अप्रैल 2021 का क्वेश्चन। कहता है एक वृत्त इतना एक बिंदु जीरो कॉमा चार होकर गुजरती है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। तो जीरो चार पुट कर दो, जीरो चार पुट कर दोगे, हाँ जब गुजर रही है तो इसी में उठा कर रख दो। जीरो चार का स्क्वायर सोलह बराबर ए स्क्वायर, यानी ए बराबर चार, मुद्दा खत्म, यही आंसर। अब हम और क्या निकालें आप बताओ, what is the value of A? तो ए की वैल्यू यही आएगी, इसका आंसर यही होगा। ए की वैल्यू यही आएगी और इसका आंसर यही होगा। बोलो हाँ। अब एक प्यारा क्वेश्चन आ गया, एक प्यारा क्वेश्चन आ गया और अच्छा क्वेश्चन भी कह सकते हैं इसको हम। थोड़ा सा मेहनती क्वेश्चन है, या तो पेपर में छोड़ दो क्योंकि जब खतरनाक होता है, या तो करना पड़ेगा। कहता है एक वृत्त की त्रिज्या तीन इकाई है, मतलब जो इसकी रेडियस है वो तीन है, और इसका केंद्र रेखा y बराबर x माइनस वन पर स्थित है। वृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए यदि वह बिंदु सात कॉमा तीन से गुजरता हो। या तो आप क्या करो, सभी की रेडियस चेक कर लो, या तो सभी की रेडियस चेक कर लो, ठीक है, और हो सकता है जब आप रेडियस चेक करो तो सभी की सेम रेडियस आ जाए, क्योंकि कोई भरोसा नहीं। क्यों? X माइनस वन का whole square y y minus one का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, आर यानी तीन का स्क्वायर जो कि नौ हो गया, x एक्स वन, तो इसे, इसे आप कुछ भी कर लो, x को आप g मान लो या h मान लो, जो मानना चाहो वो मान लो, g मान लो या h मान लो, कुछ भी जो आपकी श्रद्धा। हमने मान लिया, देखो लेट आपका इच्छा है तो p मान लो, प्रकाश अवस्थी, x बराबर h मान लो, तो ये होल स्क्वायर हो गया। Y1 जब इसको माना तो y की वैल्यू हो गई h माइनस वन। क्या करें, मजबूरी।
वैसे तो छोड़ ही देना चाहिए ऐसे क्वेश्चन को, ठीक है। ये आ गया, वृत्त का समीकरण ज्ञात करें जो इतने से गुजरता है, यानी अब सात कॉमा तीन हम x और y की जगह रख देंगे, ठीक है। सात कॉमा तीन x और y की जगह रख देंगे, यानी सात माइनस एच का होल स्क्वायर हो गया। मजबूरी है मेरे भाई, हम चाहते ही नहीं थे ऐसा करना, मजबूरी हो गई अब तो। हाँ, तो इसी चक्कर में हम शॉर्टकट सोचे थे कि लाओ बना के देखें, मेहनत पे मेहनत लगेगी, कोई बात नहीं। अब इसको खोलो, सात का स्क्वायर उनचास हो गया, प्लस का एच स्क्वायर हो गया, माइनस का चौदह, शॉर्टकट अभी कुछ होने का क्या, अब यहाँ इक्वेशन काफी बड़ी हो जाएगी, मतलब सॉल्व करने में दिमाग खराब हो जाएगा। चलो क्या करें, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी। उनचास, वो शब्द मेरे गलत निकल गया, क्षमा प्रार्थी, क्या करें। चार का स्क्वायर सोलह प्लस एच स्क्वायर माइनस का हो जाएगा चार दूना आठ एच बराबर नौ। यहां देखा जाए ये टू एच स्क्वायर हो गया बच्चा, ठीक है। इसमें चले जाओ तो चौदह और आठ हो गया कितना, चौदह और आठ बाईस एच हो गया, और उनचास सोलह ये नौ, तो नौ इधर कम करोगे तो उनचास सोलह में से नौ कम किया कितना आया सात, और उनचास और सात छप्पन। हम ये चाहते ही नहीं थे कि ऐसे हम करके बताएं, आपको साफ बताएं, मेरी एक परसेंट भी इच्छा नहीं थी। अट्ठाईस हो गया, हाँ अब इतना लॉन्ग प्रोसेस नहीं बताना चाहता था। अब अट्ठाईस सात चौक अट्ठाईस हो गया, सात चौक, तो माइनस प्लस अब वैसे नहीं करो, माइनस प्लस तो दोनों रूट्स प्लस प्लस होंगे, एक सात आएगा एक चार आएगा, यानी, यानी जो h का मान आएगा वो दो आएगा, एक सात आएगा एक चार आएगा, एक सात आएगा एक चार आएगा। पहले बोलो हाँ कि एक सात आया और एक चार आया, ठीक है, सात और चार। अब इसके बाद करना क्या है बच्चा, इसके बाद जो हमारे सामने ये है, ये जो एक दिक्कत है, सात और चार, सात और चार, भाई ये है और ये है, ये हमारे एच के मान है, बोलो हाँ। तो अगर हम कोऑर्डिनेट देखें तो एक हो गया सात, सात में से एक गया छह हो गया, सात कॉमा छह। दूसरा देखें तो ये चार कॉमा तीन हो गया, ये हमारे मान हो गए चार कॉमा तीन, चार कॉमा तीन। अब इसके बाद हमें और थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा। क्या करें, क्या क्या करें, कुछ लोग कह रहे होंगे सर का बताए पड़े हो, हम इसको रिपीट करेंगे तो ज्यादा समझ में आएगा, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद का कदम क्या है उसको समझो। इसके बाद का कदम कोई टफ नहीं है, सीधे सॉल्व करना है। सॉल्व कैसे करेंगे, बड़ा सिंपल है, ठीक है। सात कॉमा छह करोगे तो देखो सात दूनी चौदह, ये सब बनेंगे नहीं, तो आप चार कॉमा तीन वाले को लो, जैसे x minus चार का होल स्क्वायर, y माइनस तीन का होल स्क्वायर और नौ के बराबर, यानी एक्स स्क्वायर चार का स्क्वायर सोलह हो गया, चार का स्क्वायर सोलह, चार दूना आठ एक्स, वाई स्क्वायर हो गया, वाई स्क्वायर तीन का स्क्वायर नौ हो गया, माइनस का सिक्स वाई हो गया और बराबर नौ, नौ से नौ कैंसिल हो गया, नौ से नौ कैंसिल, तो यानी एक्स स्क्वायर माइनस का आठ एक्स माइनस का सिक्स वाई। दोस्तों ऐसा क्वेश्चन पेपर में आए तो छोड़ देना या तो फिर आप सीख ही लेना, ठीक है। X square plus y square eight x minus six y, ये फिर आंसर हो जाएगा, यानी right answer of this question B. अब हम थोड़ा सा रिपीट कर देते हैं। देखिए कभी-कभी कुछ क्वेश्चन होते हैं जिनमें समय की बर्बादी होती है, उनमें से ये क्वेश्चन हमारा शामिल है, ठीक है। ये इंटर की मैथ वाला है। अब देखो लंबा समय हो गया हमें भी, ठीक है, और इंटर की मैथ में हम लोग जब पढ़ते थे बचपन में तो पूरा ही सॉल्व करते थे। मेरी एक परसेंट इच्छा नहीं थी कि इसको हम पूरा सॉल्व करें, ठीक है, क्या करें, मजबूरी है। ये ट्वेल्थ क्लास की मैथ का क्वेश्चन ही है, तो समझ गए। शॉर्टकट के चक्कर में थोड़ा समय हमने इसमें बर्बाद किया है, क्षमा प्रार्थी। समझो उद्देश्य को समझो, x x minus one का whole square plus y y minus का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर के। हमने क्या किया, हमने यहां पर x को h माना तो y की जो वैल्यू हो गई वो h माइनस वन हो गई, उठाकर इसमें रखा ये। जब यहां से सॉल्व किया तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना जहां पर हमारे पास h के दो मान आए, एक सात और एक चार आए।
सात को यहां रखा, चार को यहां रखा, तो सात को रखा तो सात छह चार तीन, सात छह से इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि ये आठ और सोलह में चला जा रहा है तो वो नहीं बनेगा। चार और तीन से क्योंकि x माइनस चार का होल स्क्वायर y माइनस तीन का होल स्क्वायर बराबर नौ, यहां सॉल्व किया तो वो इक्वेशन मिल गई। लेकिन जो हमने इससे पहले वाला सॉल्व किया था वो सेंटर के हिसाब से करते तो माइनस जी माइनस एफ होता है, तो उस हिसाब से भी आंसर बी पे ही हम लोग पहुंच जाते। तो ये इसका सोल्यूशन है, थोड़ा सा लॉन्ग हो गया, क्षमा प्रार्थी। क्या करें बताओ, क्या कर ले, हम भी क्या कर सकते हैं। अब जैसे ये भी लॉन्ग है पर दिमाग लगाएंगे भाई, है ये भी लॉन्ग, इसमें दिमाग इसलिए लग जाएगा क्योंकि ऑप्शन से खेल जाएंगे, वहां खेलने की कोशिश की नहीं खेल पाए, क्या करें, चल जाए तो चांद तक वरना शाम तक, कभी कभी ऐसा होता है। ये पी की वैल्यू हो गई आठ कॉमा जीरो हो गया, पी क्यू आर सात कॉमा पांच, और ये हमें निकालना है। कहता है एक समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस में इतना, तो एस के निर्देशांक क्या होंगे। अब एक्स के निर्देशांक कैसे निकालने हैं, इस पे विचार कीजिए। याद रहे समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की जो भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं। पहले बोलो हाँ, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस इन दोनों के बीच की डिस्टेंस के बराबर होगी, इसका अर्थ यही हुआ। फिर इन दोनों के, इन दोनों का, तो यहां पर आपको क्या कैलकुलेशन ज्यादा बन रही है, पर पेशेंस रखो, होश आएगा। आठ और एक नौ, तो आठ और नौ, नौ का स्क्वायर इक्यासी हो गया, ठीक है, और ये प्लस वन, यानी ये रूट के अंदर बयासी आ गया। इसको ऐसे ही छोड़ दो, ठीक है, क्योंकि इकतालीस दूना बयासी होगा। अब ये आठ में से सात गया तो पंद्रह, सॉरी आठ में सात गया एक आया, एक का स्क्वायर एक, पांच का पच्चीस, तो ये रूट छब्बीस हो गया, तो रूट छब्बीस ये हो जाएगा और ये रूट बयासी हो जाएगा। अब आपको ऑप्शंस के हिसाब से यहां रखो, तो ऐसा रखो कि ये बन जाए। जैसे मान लो हमने मोटा मोटा आप ले लो, पहला ऑप्शन अगर उठा रहे हो, पहला ऑप्शन उठा रहे हो कि माइनस टू, ये वाला माइनस टू और सात, तो देखो नीचे ये सात बटा दो बना हुआ है, उसका कहीं से भी खेला समझ में नहीं आएगा और ना ही कटेगा, तो इसको अभी छोड़ दो पहले को, क्योंकि सात बटा दो में आ रहा है, तो पहला छोड़ेंगे तो वैसे डी वाला भी छोड़ेंगे, सीधी सी बात है। माइनस टू और फोर लेके देखो, सात दो नौ, सात दो नौ, सात दो नौ, क्योंकि इससे ये घटाओगे तो माइनस माइनस प्लस, सात दो नौ तो इक्यासी हो गया, और पांच में से चार गया तो एक आया तो बयासी हो गया। यहां चेक कर लो, यहां पर भी चेक करो, माइनस दो में से माइनस वन गया तो माइनस वन, और चार एक पांच, पांच का पच्चीस, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका फिट बैठ जाएगा, तो इसका राइट आंसर बी होगा। और अगर हम किताब के तरीके से चलें तो काफी बड़ा क्वेश्चन हो जाएगा। याद रहे कभी-कभी ऐसा होता है।
ठीक है, तो ये एक तरीका बहुत बेटर है और एक तरीके से सिखा दिया गया, बोलो हाँ। ठीक है, तो यहां से आप अच्छे से आंसर को सीख सकते हैं वाया ऑप्शंस। ठीक है, चले अब हमसे कहता है, हमसे कहता है बिंदु 2,3 से वृत्त इतने तक स्पर्श रेखा की लंबाई ज्ञात कीजिए। अब 2,3 से वृत्त इतने पर स्पर्श रेखा की लंबाई ज्ञात कीजिए। अब बताइए 43 नंबर क्वेश्चन को आप कैसे करना चाहोगे। ठीक है, इसमें आप विचार कीजिए, विमर्श कीजिए, आप कुछ ना कीजिए, स्पर्श रेखा की लंबाई ज्ञात कीजिए, ये बोल रहा है। इसमें होता क्या है बच्चा, उस पर फोकस करते हैं। ये जो दिया गया है 2, तो 2 का स्क्वायर 4, ये जो 3 दिया है इसका स्क्वायर करोगे 9, और जो ये दिया गया इसको बस घटाते हैं। ये इसका फॉर्मूला ही होता है, या तो आप कह सकते हो G square plus F square minus का सी, या आर बोल सकते हो। ठीक है, 4 से 4 गया तो ये 3 आ गया, ये इसका स्पर्श रेखा की लंबाई हो गई। ठीक है, तो 3 is the right answer of this question. बाकी लोग बताइए। ठीक है, तो इसे ऐसे करना तो जल्दी बन जाएगा। बिल्कुल, देखिए कॉन्सेप्चुअल है ये, ऐसा नहीं है आप जब सर्च करोगे इसका फॉर्मूला आ जाएगा। आप मोटा मोटा याद रखो, कहता है बिंदु 2,3 से वृत्त इतने तक की स्पर्श रेखा की लंबाई ज्ञात करो। तो जो ये बिंदु दिए गए हैं, पहला उसका स्क्वायर, फिर दूसरा स्क्वायर, और जो बाद में रेडियस है वो एक तरीके से माइनस का 4 घटा दो, 3 आंसर हो जाएगा। ठीक है, find the length of the tangent from the point इतना to the circle of this one. ठीक है, ये आप ऐसे कर लो। बाकी फिर क्या होगा कि वृत्त पर जो स्पर्श रेखा है तो फिर हम x, x1 बनाए, फिर y, y1 बनाए, फिर उस हिसाब से सॉल्व करें, समझे नहीं? नहीं, उस हिसाब से हम नहीं करना चाहेंगे। ठीक है, तो आप ऐसे इसको कर सकते हो। ठीक है, कहता है दो रेखा इतने के बीच का कोण, तो ये हमने बताया था कि टेन थीटा होता है, टेन थीटा फॉर्मूला होता है, मॉड में ले लो m1 one minus M two, one plus M one और एम टू, स्लोप का मतलब पहली इक्वेशन का स्लोप निकाल लोगे तो m1 बराबर माइनस वन आएगा, इसका दूसरी इक्वेशन का स्लोप निकालोगे तो प्लस वन हो जाएगा, उठा के रख दो। ठीक है, तो कहीं ना कहीं आप देखोगे माइनस वन और माइनस वन ये हो गया। पहले बोलो हाँ, नीचे वन माइनस वन, तो ये जो स्लोप आ रहा है ये इंफिनिटी आ रहा है मॉड में, और इंफिनिटी जो वैल्यू होती है वो टेन नब्बे की होती है, यानी थीटा बराबर इंफिनिटी आंसर हो गया। इस क्वेश्चन का आंसर इंफिनिटी आएगा, theta is equal to infinity is the right answer. ठीक है, तो यहां पर जो आंसर आएगा वो 90 डिग्री आएगा, 44 का जो आंसर आएगा वो 90 आएगा। 44 के बाद 45, एक रेखा का समीकरण जो एक बिंदु एक पांच से होकर जाता है और x minus Y पांच के लंबवत है। देखिए लंबवत बोला गया, जैसे x minus five बराबर पांच, तो लंबवत बोला गया तो इनके जो स्लोप होते हैं ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, बाकी इंटरचेंज। जैसे हम लोग नहीं पढ़ते थे a x plus b y plus c बराबर जीरो, अगर इसके परपेंडिकुलर होगा तो b x minus a y और यहां lambda is equal to zero या बराबर लैम्डा के, ये खेलते थे। अब बराबर लैम्डा भी कर दो कोई दिक्कत नहीं है। तो x और y की वैल्यू हमें दी गई है वन कॉमा पांच, तो वन प्लस पांच ऐसे बराबर लैम्डा के, यानी ये सिक्स आ गया, यानी इसका आंसर x प्लस वाई बराबर सिक्स ये हो जाएगा। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? चलिए 45 के बाद 46 कहता है त्रिभुज एबीसी एक बिंदु है जिसके शीर्ष इतने हैं, यदि त्रिभुज ए पर समकोण है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। क्या है? समकोण है। देखिए राइट एंगल बोल दिया गया और एक शीर्ष जीरो कॉमा जीरो है, जीरो कॉमा जीरो तो यही होगा, तो राइट एंगल कुछ ऐसा बनेगा। पहले बोलो हाँ, क्योंकि मूल बिंदु होगा। अब इसमें पॉइंट लिखा हुआ है, क्या बोला गया? अच्छा एक ऐसा भी बोना बन जाएगा मूल बिंदु पर, एक second, minus five comma five भी है ना, तो ऐसा नहीं। सोचो छियालीस नंबर को हम कैसे करें। राइट एंगल में ऐसा बन जाएगा, वो बात की बात है, वो सही है, ऐसा नहीं है पर गलत है वो। देखो ये पॉइंट एक वर्टिसेस तो जीरो कॉमा जीरो, हमें वर्टिसेस रखनी पड़ेंगी ना, उसमें तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। माइनस फाइव कॉमा फाइव है, माइनस फाइव इधर आएगा और फाइव इधर आएगा, यानी एक वर्टिसेस ये होगी बच्चा।
तो राइट एंगल है तो कुछ ऐसा ही चलेगा, अब ऐसा तो है नहीं क्योंकि यहां पर a पांच है, मतलब y वाला पांच है, y पांच है, तो ये ऊपर ही रहेगा, ये लाइन नीचे नहीं जा सकती। यहां हमारा a आएगा। बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। देखिए अच्छे क्वेश्चन जब कराएंगे तो समय लगता है। तो हमसे कह रहा है a का मान, ये हमारा राइट एंगल। राइट एंगल में आप जानते हैं दो छोटी भुजाओं के वर्गों का योग बड़ी भुजा के वर्ग के बराबर होता है, हम उससे इसका आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, बोलो हाँ। तो आप पाइथागोरस ही लगाओ मेरे भाई, और क्या चाह रहा हो आप बताइए, पाइथागोरस ही लगाइए। हाँ देखा ये जाए, यहां से जब पाइथागोरस लगाओगे तो ए स्क्वायर पांच का स्क्वायर पच्चीस, तो ये आ जाएगी इसके दूरी। यहां से लगाओगे तो ये माइनस का पांच है, ये माइनस का पांच है, तो माइनस का पांच तो पच्चीस पच्चीस ये भी हो जाएगा, पच्चीस दूना पचास, रूट पचास हो गया। इन दोनों के बीच की दूरी निकालोगे, इन दोनों के बीच की दूरी, तो ये हो जाएगा a प्लस पांच का होल स्क्वायर, पांच में से पांच चला जाएगा। ठीक है, पाइथागोरस आप जानते हो दो छोटी भुजाओं के वर्गों का योग बड़ी भुजा के बराबर, तो इसका वर्ग करोगे तो पचास आएगा, इसका करोगे तो ए स्क्वायर प्लस का पच्चीस आएगा बराबर इसका, तो सीधी सी बात है ए स्क्वायर पांच का पच्चीस हो गया और टेन ए हो गया, इससे ये खत्म, ये खत्म, ये खत्म, ए बराबर पांच आ गया। तो right answer of this question A is equal to five. पूरा क्वेश्चन ईमानदारी से सॉल्व करते हुए prakash sir कानपुर वाले यानी मैं। ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन है, चीजों को समझो। एक बच्चा कह रहा है पैंतालीस नंबर रिपीट करो, पैंतालीस तो बचपन की यादें हैं बच्चा। जैसे ये एक इक्वेशन मिलता है a x plus b y plus c बराबर जीरो, तो उसके जो परपेंडिकुलर होता है, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, तो ये b x minus a y plus lambda is equal to zero, तो ऐसे करते हैं। ठीक है, चलिए कहता है दो कॉमा तीन से गुजरने वाली रेखा का समीकरण इतने को मिलाने वाली रेखा के लंबवत है। देखिए पहले तो दो कॉमा तीन से गुजरने वाली इस रेखा का लंबवत है, तो जो ये पॉइंट दिया गया गुजरने वाली रेखा का समीकरण इतने के लंबवत है। फिर से वही चीज है बच्चा, जैसे a x plus b y plus c one is equal to zero, अगर इसके परपेंडिकुलर है तो b x minus a y बराबर लैम्डा, और फिर एक्स और वाई की वैल्यू उठा के रख दो। यहां खेला है थोड़ा सा मेहनत है, थोड़ा सा हमें करना होगा y minus y one, y two minus y one upon x two minus x one और x माइनस एक्स वन हो जाएगा। यहां पर देखो y ऐसे रखोगे, y one की वैल्यू आप पहले देखो y one की वैल्यू, तो y one की वैल्यू सिक्स हो जाएगी, बोलो हाँ। y two की वैल्यू y two हो जाएगा फाइव, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस सिक्स, और पांच माइनस का छह माइनस का सिक्स माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और ये x ये छह हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस पांच आ जाएगा। ठीक है, देखो ये हो गया ऊपर कितना माइनस वन, नीचे भी क्या हो गया माइनस वन, तो वो निपट ही गया, यानी y माइनस सिक्स बराबर x प्लस पांच हुआ, तो x माइनस का y माइनस का ग्यारह, ये इक्वेशन नंबर वन हो गई। अब ये इक्वेशन नंबर वन हमने कैसे निकाली वो आप समझ गए, आपके सामने पूरा सॉल्यूशन है, उसमें एक परसेंट भी गलत नहीं है। अब इसका परपेंडिकुलर, तो ये माइनस की जगह प्लस हो जाएगा, ये परपेंडिकुलर और ये लैम्डा किस पॉइंट से जा रहा है टू कॉमा थ्री, तो यहां दो और तीन रख दो, तो दो और तीन होता है पांच, ये आंसर कैसा लगा? कोई मिल नहीं रहा तो अब मिलेगा। तो ये चीज समझ गए। जैसे एक बच्चा चवालीस कह रहा था तो ये सैतालीस है, तो आपके सामने है, तो ये करना पड़ेगा। अब ये लेटेस्ट क्वेश्चन है बच्चा, ठीक है, पहले कैसे आए वो बात की बात है। पैरेलल में क्या होता है, स्लोप सेम होता है, परपेंडिकुलर में क्या होता है बच्चा, प्लस की जगह माइनस होता है, ठीक है, प्लस की जगह माइनस होता है, ये बात याद रखना, ठीक है, समझ गए ना। अब चले तो सैतालीस के बाद अड़तालीस नंबर, कहते तीन सीधी रेखा इतना है तो थ्री स्ट्रेट लाइंस आर, अब ये क्या है, पैरेलल है, परपेंडिकुलर है, इस टाइप से बोल रहा है। तो देखा जाए ये तीनों पैरेलल है, क्यों? क्योंकि जो इसका स्लोप होगा x प्लस वाई, देखो यहां पर भी x प्लस वाई, तो स्लोप और ये three x plus three y, तीन से भाग दे दोगे तो तीनों का स्लोप क्या है, समान आएगा बच्चा, क्या आएगा, समान आएगा, यानी ये हमारा पैरेलल है क्योंकि तीनों का स्लोप समान है, m1 बराबर m2 बराबर m3, बोलो हाँ। चलिए अभी एक बच्चा चवालीस नंबर में ही परेशान है। हम्म, प्रभु स्लोप कैसे आया? जैसे शुरुआत से पढ़ता ही नहीं है, हमने कहा कि r s aggarwal से एक बार पढ़ लो मेरे देवता, पर नहीं पढ़ना है। स्लोप क्या होगा, जो m होगा वो माइनस का x का कोफिशिएंट a अपॉन ये b होता है। अब जैसे देवता जैसे x प्लस वाई बराबर दो लिखा है, स्लोप चाहिए तो ये वन तो वन इसका, इसके कॉफिशिएंट वन है, इसका भी कॉफिशिएंट वन है प्रभु, ये माइनस वन होगा और ये वन से, तो स्लोप इसलिए माइनस वन हुआ। दूसरे में देखोगे बच्चा तो प्लस का यूज किया होगा, क्यों? क्योंकि x माइनस वाई है तो इसका कॉफिशिएंट पहले तो माइनस आएगा, इस x का कॉफिशिएंट वन है और यहां नीचे माइनस वन है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना स्लोप। ठीक है, किताबें नहीं पढ़ेंगे, बोल रहे हैं कि r s aggarwal से थ्योरी पढ़ लो मेरे भाई। और हमने पेपर, जब पेपर हुआ था ntpc का, आपको साफ बताएं, उससे पहले हमने r s aggarwal का पहले ढाई घंटा थ्योरी पढ़ाया, ढाई घंटा क्वेश्चन कराया वो, और वही सारे क्वेश्चन पेपर में आए, सारे क्वेश्चन आए, पर वो ध्यान नहीं देता, सोचता है सब मोह माया है। कहता है एक समबाहु त्रिभुज का तीसरा शीर्ष, r s aggarwal का क्वेश्चन है, और बताओ पेपर में आया, और इससे पहले प्रीवियस ईयर में था ही नहीं, समझ गए। तो जो जो हमने यूथ में, यूथ की किताब पढ़ाई थी उस टाइम जो जो बोलते गए थे, अगर बच्चा वो वो चीज उस उस किताब से अगर फॉलो किया था, समझो सारे क्वेश्चन करके आया। एक समबाहु त्रिभुज का तीसरा शीर्ष ज्ञात कीजिए जिसके दो शीर्ष इतने हैं। अब ये बढ़िया क्वेश्चन है, आप जर्नल करोगे काफी बड़ा हो जाएगा। जैसे आज के सेशन में कई सारे क्वेश्चन तो जर्नल में बड़े हो जाते हैं, हम इस चक्कर में शॉर्टकट के चक्कर में रहे तो किसी में एक आध में समय लगा दिया। अब जैसे ये क्वेश्चन है बच्चा, आप खुद ही देखो, अब हो, सबको मालूम है कि ये इसकी दूरी, इसकी दूरी, इसकी दूरी बराबर करना है, पर एक्स वाई निकालने में हालत, क्योंकि रूट रूट में आंसर है, तो सर कैसे निकालें, ये एक मुद्दा है कि सर कैसे निकालें, इस मुद्दे को सॉल्व किया जाएगा। एक चीज समझो, एक चीज समझो मेरे हिसाब से, क्योंकि इक्विलेटरल है, आप पहले इसकी दूरी निकालो, दो में से दो, छह में से चार गया, तो छह में से चार गया, चार यानी दो आएगा, मतलब इन दोनों के बीच की दूरी क्या है, दो है। तो ये दो दूरी इसकी भी होनी चाहिए, दो दूरी इसकी भी होनी चाहिए, यही तभी आंसर आएगा। आप एक मोटा मोटा देखो, अगर मैं पहले में रूट थ्री रख दूं, यहां रूट थ्री, तो टू माइनस रूट थ्री हो जाएगा, टू माइनस रूट थ्री कभी दो बनने वाला नहीं है, क्यों? या तो रूट थ्री होता है उसका स्क्वायर आसान होता है, यानी ये गलत है, इसी पैटर्न पे फिर ये भी गलत होगा। हाँ, अब दो कॉमा पांच ले लो, दो कॉमा पांच लिया तो दो से दो गया, छह में से पांच गया, एक एक का स्क्वायर नहीं, यानी इसका आंसर ये होगा। चेक जरूर करो क्योंकि कॉन्फिडेंस बहुत जरूरी चीज है। अब चेक क्यों कर रहे हैं अभी समझ में आएगा, और ये ऐसे करोगे तभी जल्दी होगा। दो से दो गया तो रूट थ्री बचा, रूट थ्री का स्क्वायर अंडर रूट में तीन होता है, छह में से पांच गया एक, ये देखो आ गया। अब यहां देखो दो से दो गया, दो से दो गया, रूट थ्री का स्क्वायर अंडर रूट में तीन होता है, और चार में से पांच, समझ गए, एक आया। इसलिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इक्कीस एक दो हजार इक्कीस का। और कोई तरीका करोगे बनना ही नहीं है पेपर में, समय बर्बाद कर पाओगे। क्यों? क्योंकि ये वो सिलेबस है बच्चा, ये सिलेबस इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास का है, और यही ntpc ने पूछ दिया कोऑर्डिनेट में।
ठीक है, अब जैसे ये क्वेश्चन है, कह रहा है क्षेत्रफल बताइए। आज ही हमने बताया निर्देशांक अक्ष बोल दिया ना, निर्देशांक अक्ष से सीधी, तो हमने आपको जो कॉन्सेप्ट बताया था कि x अपॉन ए कर लो प्लस y अपॉन बी कर लो बराबर वन, क्योंकि यहां पर हमसे एक इक्वेशन x बराबर जीरो y बराबर जीरो, तो इसी से जल्दी हो जाएगा। एरिया होगा one by two A B, बस मॉड में रहता है। तो आप देखो ये जो five x plus seven y पैंतीस लिखा हुआ है, तो x पैंतीस में पांच से भाग दोगे सात, पैंतीस में सात से भाग दोगे तो पांच आया, बराबर एक आया। अब एरिया निकालोगे तो एक बटा दो सात गुणे पांच, तो पैंतीस बटा दो, इसका आंसर थर्टी फाइव बाई टू हो जाएगा। पैंतीस बटा दो थर्टी फाइव बाई टू हो जाएगा। ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन, और ये हमने सिखाया है शुरुआत में ही। ठीक है, चले, कहता है यदि दो बिंदु x कॉमा सेवन और वन कॉमा फिफ्टीन के बीच की दूरी दस है तो x के संभावित मान क्या है। संभावित मान क्या बच्चा, एक तरीके इसको तो सॉल्व ऐसे करना होगा, x माइनस वन का होल स्क्वायर और सात में से पंद्रह गया, इसका होल स्क्वायर जो कि दस के स्क्वायर के। अब मोटा मोटा देखो x माइनस वन का होल स्क्वायर सात पंद्रह तो ये आठ का स्क्वायर हो जाएगा जो कि दस का स्क्वायर। अब संभावित मान तो देखा जाए तो इसको सॉल्व करो या ना भी सॉल्व करो तो भी आपके दिमाग में एक ट्रिपलेट्स आ रहा होगा, कौन सा आपने ट्रिपलेट्स एक देखा होगा, अच्छा ये दस के बराबर है, अभी अभी दस के बराबर, ठीक है, फिर बाद में स्क्वायर छह आठ दस वाला, तो आठ दस तो ये छह होना चाहिए। अब ये छह माइनस का भी हो या प्लस का तो कोई फर्क नहीं, यानी x माइनस वन बराबर एक बार प्लस का छह कर दो, एक बार माइनस का छह कर दो, क्योंकि स्क्वायर में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहां से एक बराबर x बराबर सात आ जाएगा और एक बराबर आ जाएगा पांच, यानी सात पांच वैल्यू आएगी। सात पांच कोनो में है नहीं, लो फंस गए prakash sir, नहीं ये माइनस का पांच है, ठीक है, माइनस छह में एक जोड़ोगे तो माइनस पांच, ये आंसर आ गया, ये हो गया बच्चा, ठीक है। तो ये ऐसे, अब कहते हो सर क्यों, क्योंकि देखो बच्चा आपने जो फॉर्मूला पढ़ा है आपने ये भी पढ़ा है, ऐसे y1 माइनस वाई टू का होल स्क्वायर ऐसे ही पढ़ा है और इसको ऐसे भी पढ़ा है, तो दो भाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी तो दो वैल्यू बनेगी ना, सीधी सी बात है। X माइनस वन का whole square seven minus five, या तो यहां से पूरा सॉल्व करो ईमानदारी से तो भी आपका आंसर आएगा, ठीक है। तो ये तरीके होते हैं इनको सीखने के। तो आंसर सात कॉमा माइनस पांच आएगा, बोलो हाँ। तो कॉन्सेप्ट इज द पावर.
दो क्वेश्चन और बचे हैं, ntpc के सारे लेटेस्ट हैं। कहता है यदि वृत्त इतना और इसकी त्रिज्या चार तो वृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए। अब वृत्त का समीकरण ज्ञात कीजिए यानी त्रिज्या चार वाला आंसर होगा, या तो वो कर लो या इसको निकाल लो मेरे भाई। अब वृत्त का समीकरण निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं, कोई बड़ी बात नहीं भाई। क्यों भाई? सेंटर दे दिए गए, जो सेंटर जैसे हमने सेंटर x1 का whole square y minus y one का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, अब उठा के रख दूं तो x प्लस टू का ये होल स्क्वायर हो गया और y माइनस थ्री का ये होल स्क्वायर हो गया, चार का स्क्वायर सोलह, खोल दो मेरे भाई, एक्स स्क्वायर दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार, दो का स्क्वायर चार, दो का स्क्वायर चार, और फिर फोर एक्स हो गया, वाई स्क्वायर ये नाइन हो गया और ये माइनस का सिक्स वाई ये सोलह हो गया। देख लो मेरे भाई, यहां पर आप मोटा मोटा देखो, ये चार एक्स ये माइनस का छह वाई है, तो चार एक्स माइनस छह वाई, चार एक्स माइनस का छह वाई, ये हो गया चार एक्स माइनस का छह वाई, यही आंसर हो जाएगा बी वाला। ठीक है, बाकी आप सेट कर लेना मेरे भाई, और किसी में है भी नहीं। अब इसी में क्या था, जो सबसे बड़ा क्वेश्चन आया था जिसमें हमने काफी समय लगाया विस्तार से बताने के चक्कर में, आ गया यही है शायद, ये क्वेश्चन है। पर इस क्वेश्चन को जब हम करा रहे थे बच्चा, जब हमने पहले मतलब पहले जो अपना प्रचंड ज्ञान दे रहे थे उस हिसाब से देखा था, हमने आपको बताया था कि जो सेंटर होते हैं माइनस का जी और माइनस का एफ होता है सेंटर, इस टाइप से। तो ये माइनस का जी और माइनस एफ, तो ये जब ये वाले पॉइंट रखोगे तो ये चार कॉमा तीन सेंटर में आएगा, तो आंसर में ये चार कॉमा तीन ही वाला खेला था। ठीक है, तो ये चीजें होती हैं, कॉन्सेप्ट इज द पावर। तो ये थोड़ा बड़ा समझाने में हो गया क्योंकि हमने, अब ऐसा होता है ना जब इतना सारा पढ़ाओ तो दिमाग काम करना बंद हो जाता है, जब बंद हो गया एक में तो दिमाग लग नहीं रहा है, हो गया। अब अंतिम क्वेश्चन कहता है if the length of the tangent from the this one, स्पर्श रेखा की लंबाई रूट सैंतीस इकाई है तो के का मान ज्ञात कीजिए। अब इसमें क्या होता है बच्चा, ये दो और पांच इसी में उठा के दर्द, मुद्दा समाप्त, मुद्दा समाप्त। क्यों? एक थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन आया था जिसमें x square plus y square, पहले समझो x square plus y square, मैं बिल्कुल बार बार और बिल्कुल सही चीजों में जाऊंगा, आर स्क्वायर था, x square plus y square r square था, और उस टाइम हमें क्या निकालना था, दूरी निकालनी थी, जिसमें बच्चों ने एक सेकेंड, एक भी पॉइंट आपका मिस नहीं करूंगा मैं।
जैसे ये क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन, ठीक है, तो यहां क्या था, find the length of the tangent from the point इतना टू द सर्कल, बिंदु इतने और इतना बराबर चार, तो स्पर्श रेखा की लंबाई ज्ञात कीजिए, यही था। अरे बोलो हाँ। तो हमने आपको क्या बताया, हमने बस ये कहा था कि अंडर रूट में ये, ये और माइनस का चार ऐसे कर लो। अब हो सकता है कि बहुत से बच्चों को ये पॉइंट नहीं समझ में आया, हाँ, तो ऐसा होता है कि अंडर रूट में ये हो जाएगा x square plus y square minus चार, ये स्पर्श रेखा हो गई। अब यहां पर दो और तीन पॉइंट उठा के रख दो, दो का स्क्वायर चार, तीन का नौ माइनस का चार, कंफ्यूजन नहीं आएगा, चार बाहर आया तो तीन हो गया, ऐसे था। तो हमने कहा था फॉर्मूला देख लेना समझ जाओगे, बोलो हाँ, वो यही था, ठीक है। तो अब हमारा जो अंतिम भी है बच्चा, देखो कुछ पॉइंट में आप लोग कंफ्यूज आ गए होगे, इस चक्कर में हम उन चीजों को दिखा रहे हैं। अब जैसे ये क्वेश्चन है तो इसमें क्या है कि अंडर रूट में ले आओ पूरी वैल्यू को, x square plus y square minus का फाइव एक्स प्लस का फोर वाई प्लस का के, जैसे अभी लाए, और बराबर क्या, ये रूट सैंतीस है, यही दूरी है, बस यहां से आप के निकाल लो। अब के कैसे निकालोगे, दो और पांच उठा कर रख दो, दो का स्क्वायर चार, पांच का पच्चीस, बोलो हाँ, पांच दूना दस हो गया, पांच चौका बीस हो गया, प्लस के ऐसे। ठीक है, पॉइंट क्लियर करवाना बहुत जरूरी होता है। ये दस आ गया, दस स्क्वायर स्क्वायर करना पड़ेगा ना मेरे भाई, पैंतीस उनतालीस, तो अंडर रूट उनतालीस प्लस के हो गया, और यहां रूट सैंतीस हो गया, तो यानी के बराबर दो होगा, मुद्दा खत्म। तो ये आपके सारे के सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे, बोलो हाँ, बोलो हाँ। चलिए, तो कॉन्सेप्ट इज द पावर।